हेलो गाइस, क्या हाल चाल है? आवाज आ रही है सबको? अब स्क्रीन दिख रही है? Hello Tushar, good evening. Hello Priya, good evening Diksha, good evening Lalit. Hello guys, क्या हाल चाल है? आवाज आ रही है? ये मेरे को मेरी आवाज सुनाई दे रही है, बताओ। Hello Nikhil, hello Vanshika, good evening Varun. ये हमारे मई वाले बच्चे कहाँ हैं नालायक, मई ट्वेंटी वाले। Good evening Nishant, hello Riya, good evening Akanksha, hello Pragati. भाई स्पेसिफिकली जिनका था ही नवंबर ट्वेंटी अटेम्प्ट उनकी तो क्या हालत है मेरे को मालूम है, लेकिन जिनका बेचारों का मई ट्वेंटी का अटेम्प्ट था लेकिन क्योंकि देना पड़ रहा है अब नवंबर ट्वेंटी का, उनके क्या हालचाल है स्पेसिफिकली, और पढ़ाई के क्या हालात हैं? जब मैं आपके हालचाल पूछ रहा हूं मतलब आपकी पढ़ाई के हालचाल पूछ रहा हूं। Good evening Nikunj, good evening Saksham, hello Megha, good evening Mahima. बताओ बताओ बताओ, तब तक मैं आपकी RTP ओपन कर लेता हूं। निशांत लिख रहा है मस्त, लेकिन निशांत नालायक ने वैसे इस सेशन को अटेंड करने के लिए एक सवाल पूछा था मुझसे, और इस नालायक का सवाल ये था कि सर कुछ पढ़ के आऊं, आपने रजिस्टर में जो नोट्स बनवा रखे हैं वो पढ़ने हैं या ऐसे ही आ जाऊं? इसका मतलब अभी तक कुछ नहीं पढ़ाई करी, मई के अटेम्प्ट पोस्टपोन हो गए, उसके बाद अब उठाएगा शायद किताब अब ये नालायक। <clears throat> चलो फिर अब स्टार्ट करते हैं, सारा कोर्स हमें रिवाइज करना है, ठीक है ना। स्टार्टिंग करेंगे FM वाले पार्ट से, और सबसे पहले वही चैप्टर वाइज चैप्टर पिक करते जाएंगे। टारगेट ये रहेगा कि आज फर्स्ट अक्टूबर है, टारगेट ये रखते हैं कि सेवन एट क्लासेस में पूरा FM रिवाइज कर दें हम, लेकिन स्टिल देखते हैं कितनी क्लासेस लगती है। वैसे six seven eight classes max to max इतने में तो हो ही जाएगा, ठीक है ना। तो अभी चैप्टर वाइज चैप्टर, सबसे पहले मैं आपके पास चैप्टर पिक कर रहा हूं leverages, risk and leverage analysis. बहुत ही आसान सा चैप्टर था आपका, फटाफट से खत्म करते हैं, इसके सारे कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करवाता हूं, और उसके बाद जो आपकी नवंबर ट्वेंटी की RTP आई हुई है उसका क्वेश्चन रेफर करते हैं। कोई स्टडी मैट का क्वेश्चन लगता है तो स्टडी मैट का क्वेश्चन रेफर कर लेते हैं।
और बिल्कुल जैसे मैंने आपको कॉस्टिंग में बाद में अपनी बुक से क्वेश्चन मार्क करवा देता था कि इन क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कर लो, ऐसे ही यहां पे आपको वो क्वेश्चंस मार्क मैं करवा दूंगा, ठीक है ना। नमस्ते जी रौनक, रौनक के आते ही रौनक आ गई। <laughs> चलो, तो रिस्क एंड leverage analysis. सबसे पहले तो रिस्क का मतलब और Leverage का मतलब, पहले तो हमने क्लासेस में इसका मतलब समझा था। तो Leverage का मतलब क्या होता है? एक ऐसा कंपोनेंट जो कि बाहर से लाया गया है और वो हमारी कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देगा, कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देगा, उस वजह से या तो हमें फायदा होगा तो वो भी मल्टीपल टाइम्स, और अगर नुकसान होगा तो वो भी मल्टीपल टाइम्स। आपको याद होगा क्लास में ऐसा ऐसा हमने समझा था, और इसी का फिर रेफरेंस लेने के लिए हमने एक लेमन एग्जांपल समझा था जिसमें वो पत्थर मूव करना था, फिर वो लोहे की रोड लगाता है उससे पत्थर मूव करता है। इसी तरीके से फिर स्टॉक मार्केट वगैरह की रेफरेंस में, बिजनेस के रेफरेंस में हमने बात करी थी। अब जब इस चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स की बात करें तो कॉन्सेप्ट नंबर वन आपके पास इस चैप्टर में आता है इनकम स्टेटमेंट। इनकम स्टेटमेंट का कॉन्सेप्ट आपने यहां पे क्या किया था, पूरी एक इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट बनाया था। क्या फॉर्मेट था? Sales minus variable cost, contribution आता है, minus fixed cost, earning before interest and taxes आता है, माइनस इंटरेस्ट करते हो आपके पास अर्निंग बिफोर टैक्सेस ईबीटी आता है, माइनस टैक्सेस करते हो आपके पास ईएटी अर्निंग्स आफ्टर टैक्स आता है, माइनस करते हो उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड आपके पास earnings for equity share holders आते हैं, माइनस करते हो उसमें से इक्विटी डिविडेंड और आपके पास रिटेन्ड अर्निंग्स आ जाती है, ठीक है ना। अब यहां पे इसके बाद सेकंड हमने कॉन्सेप्ट यहां पे किया था, आपके पास बेसिकली इस चैप्टर में तीन तरीके के लिवरेजेस आते हैं। एक होता है ऑपरेटिंग Leverage, एक होता है financial Leverage और एक होता है कंबाइंड Leverage. तो ये पूरा कॉन्सेप्ट तो हमने इनकम स्टेटमेंट के फॉर्मेट से ही समझ लिया था। मैं फटाफट से रफली आपके सामने इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट रख देता हूं। Sales minus variable cost contribution आ जाता है, माइनस फिक्स्ड कॉस्ट आपके पास ईबीआईटी आ जाता है, माइनस इंटरेस्ट करते हैं आपके पास ईबीटी आ जाता है, माइनस टैक्स करते हैं आपके पास ईएटी आ जाता है, माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड करते हैं आपके पास earnings for equity share holders आ जाता है, माइनस इक्विटी डिविडेंड करते हैं आपके पास रिटेन्ड अर्निंग्स आ जाता है। अब इस पूरी इनकम स्टेटमेंट में दो चीजें हैं जिसमें Leverage का कंपोनेंट है, रिस्क है। देखो जी सिंपल सी बात, सारी कंपनी के जितने भी खर्चे हैं वो अल्टीमेटली यहां पे दिखाए गए हैं इन शॉर्टेस्ट फॉर्म। अब खर्चे वही रिस्की हैं कि अगर मेरे पास इनकम आए या ना आए फिर भी वो खर्चा इंकर होगा ही होगा, that is fixed की नेचर है जिस भी खर्चे में, वो खर्चा मेरे लिए रिस्क है। अगर मैं यहां पे ये कह दूं कोई खर्चा ऐसा है कि आपकी इनकम होगी तो आपको गुड्स बनाने पड़ेंगे, गुड्स बनाओगे तो आपका वो खर्चा होगा, अगर मेरी इनकम है और तो ही वो खर्चा हो रहा है, इनकम नहीं है और वो खर्चा भी नहीं है, तो रिस्क काहे का? रिस्क तो तब है, इनकम हो या ना हो कोई लेना देना नहीं है, खर्चा remains the same, that is fixed की नेचर। उस चीज में रिस्क का एलिमेंट है, मतलब Leverage का। इस हिसाब से हमने जब पूरी इनकम स्टेटमेंट को समझा था तो सर खर्चों के नाम पे वेरिएबल कॉस्ट, सेल्स तो रेवेन्यू की चीज है, इनकम की चीज है, इसको तो देखेंगे नहीं। वेरिएबल कॉस्ट, मार्केट में मेरे प्रोडक्ट की डिमांड आ रही होगी तो ही मैं अपने गुड्स बना रहा हूं, बना रहा हूं तो ही ये खर्चा आ रहा होगा, नहीं तो खर्चा नहीं आ रहा होगा। तो वेरिएबल कॉस्ट में Leverage का एलिमेंट नहीं है, फिक्स्ड कॉस्ट में Leverage का एलिमेंट था। प्रोडक्ट बिके ना बिके, बनाओ ना बनाओ, फिक्स्ड कॉस्ट इंकर होगी ही होगी, रेंट, डिप्रिसिएशन वगैरह जैसी। तो एक तो इसमें था आपका Leverage का एलिमेंट, दूसरा आपका इंटरेस्ट में था Leverage का एलिमेंट। इंटरेस्ट भी अगर आपने एक लाख रुपए का, दस लाख रुपए का, कितने मर्जी का अगर आज आपने लोन ले लिया है, कल को आपका प्रोडक्ट मार्केट में बिकता है जिससे उस लोन की रिकवरी होती है या नहीं भी बिकता, तो भी आपको बैंक को इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा उस लोन पे। तो इंटरेस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट, इन दोनों में फिक्स्ड की नेचर है, तो इसलिए इनमें Leverage का एलिमेंट था। अब ये जो फिक्स्ड कॉस्ट है, यहां पे हम रेंट, डिप्रिसिएशन जैसे फिक्स्ड नेचर के खर्चों की बात कर रहे हैं। इंटरेस्ट एक तरह से फाइनेंशियल नेचर का फिक्स्ड का खर्चा है, कहने का मतलब है इंटरेस्ट भी फिक्स्ड कॉस्ट ही है लेकिन फाइनेंशियल नेचर की है। और यहां पे हम बोलते हैं कि जब तक हम ईबीआईटी निकालते हैं, ईबीआईटी तक, एक सेकेंड, ईबीआईटी तक जब हम बात करते हैं तो हम एक तरह से ऑपरेशंस की बात कर रहे हैं, बिजनेस की बात कर रहे हैं कि बिजनेस को रन करने से कितना कमाया और बिजनेस को रन करने की वजह से कितना खर्चा आया। उसके बाद जो आपने काम किया है, ये जो आपने इंटरेस्ट बांटा, टैक्स बांटा, प्रेफरेंस डिविडेंड बांटा, इक्विटी डिविडेंड बांटा, ये सब तो कंपनी के स्टेक होल्डर्स को आप पैसा बांट रहे हो एक तरह से। एक कंपनी में बैलेंस शीट में अगर देखा जाए कौन-कौन पैसा लगाता है, या तो इक्विटी से पैसा आता है, या प्रेफरेंस से पैसा आता है, या डेट से पैसा आता है। तो जिस जिसने आपकी कंपनी में पैसा लगाया, अल्टीमेटली इसी पैसे को आप इन्वेस्ट करते हो और इन्वेस्ट करके आप एसेट खरीदते हो और इन्हीं एसेट से प्रोडक्शन करते हो, प्रोडक्शन बिकती है, सेल बनती है। मेरे कहने का मतलब है ईबीआईटी के बाद जो भी आपने चीजें माइनस कर रही हैं, अल्टीमेटली जिस जिसने आपकी कंपनी में पैसा लगाया है या फिर गवर्नमेंट जो कि जबरदस्ती आपसे पैसा लेती है, आप बस इन लोगों में पैसा बांटने का काम कर रहे हो। तो ईबीआईटी एक तरह से आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी कहलाता है। यह बात मैं आपको क्यों बोल रहा हूं, ताकि यहां से आपको यह क्रक्स समझ में आ जाए या याद आ जाए, वैसे तो क्लासेस में समझा हुआ है कि ये जो फिक्स्ड कॉस्ट होती है, रिस्क का एलिमेंट है, Leverage का एलिमेंट है, लेकिन फिक्स्ड कॉस्ट से अराइज होने वाला रिस्क कौन सा रिस्क बनेगा? ऑपरेटिंग Leverage बनेगा, क्योंकि डे टू डे ऑपरेशंस को रन करने में ये वाला खर्चा लग रहा है। और इंटरेस्ट में भी फिक्स्ड का एलिमेंट है, रिस्क इसमें भी है क्योंकि फिक्स्ड का एलिमेंट है, लेकिन इसकी वजह से जो इसका अराइज हो रहा है वो फाइनेंशियल नेचर का है, क्योंकि ये फाइनेंशियल नेचर के डेट से अराइज हुआ है, तो इसलिए इसको बोला जाएगा financial Leverage. और अगर मैं इन दोनों की साथ में बात कर लूं, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट की बात कर लूं, रेंट डेप्रिसिएशन जैसी फिक्स्ड कॉस्ट और इंटरेस्ट की भी, तो ये बन जाएगा आपके पास कंबाइंड Leverage. ये तो था आपका यहां पे कॉन्सेप्ट। अच्छा, कई बार बच्चों को कंफ्यूजन आती है, सर प्रेफरेंस डिविडेंड में Leverage हो सकता है। देखो, अगर तो प्रेफरेंस शेयर्स आपके नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स हैं, नॉन क्यूमुलेटिव का तो मतलब क्या होता है कि इस साल प्रॉफिट था डिविडेंड बांट दो, प्रॉफिट नहीं है डिविडेंड मत बांटो, अगले साल अरियर में भी नहीं खड़ा हो सकता, कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर सकते। हां, अगर क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स हैं, इस साल अगर प्रॉफिट नहीं है तो इस साल का प्रेफरेंस डिविडेंड कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा और नेक्स्ट ईयर अरियर में खड़ा हो जाएगा, आउटस्टैंडिंग खड़ा हो जाएगा। अगले साल भी प्रॉफिट नहीं है, उससे अगले साल कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, लेकिन up to four years carry forward हो सकता है। तो इस बात से क्रक्स निकला, प्रेफरेंस डिविडेंड में Leverage का एलिमेंट होता है, लेकिन वो भी सिर्फ क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स में, वो भी सिर्फ चार साल के लिए, बाकी किसी चीज में Leverage का एलिमेंट नहीं है। अब यहां से सीधा सीधा हमारे पास फॉर्मूले बने थे। ऑपरेटिंग Leverage का फॉर्मूला, सबसे पहले तो यहां पे परसेंटेज चेंज वाला हमने फॉर्मूला बनाया था। क्या फॉर्मूला था? Percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. Basically operating leverage में हम सेल्स से ईबीआईटी तक आकर दिखा रहे हैं, और इसको ऑपरेटिंग Leverage क्यों कह रहे हैं? क्योंकि सेल्स से ईबीआईटी में पहली बात सिर्फ एक चीज में Leverage का एलिमेंट है, फिक्स्ड कॉस्ट, और उसमें भी कौन से Leverage का एलिमेंट है? ऑपरेटिंग Leverage का एलिमेंट है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब ये ऑपरेटिंग Leverage का फॉर्मूला क्या डिनोट कर रहा है कि सेल्स में कितना चेंज होगा तो उसकी वजह से ईबीआईटी में कितना चेंज हो जाएगा। और इसका एक ऑल्टरनेट, ये तो एक पहला फॉर्मूला था, इसका ऑल्टरनेट फॉर्मूला हमने क्या किया था? Existing EBIT divided by existing contribution. यहां से आपने एक, आपको याद होगा क्लासेस में जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाया था, जितने परसेंटेज का चेंज सेल्स में होता है एग्जैक्टली उतना ही परसेंटेज का चेंज कंट्रीब्यूशन में हो जाता है। सेल्स 50% से अगर बदलती है तो कंट्रीब्यूशन भी 50% से बदल रहा है। क्यों? क्योंकि बीच में जो फिक्स्ड कॉस्ट है उसमें कुछ Leverage नहीं है, ना वो मल्टीपल टाइम फायदा दिलवाएगा ना वो मल्टीपल टाइम नुकसान दिलवाएगा। लेकिन जितना परसेंटेज का चेंज कंट्रीब्यूशन में आता है ईबीआईटी में उतना चेंज नहीं आता, क्योंकि बीच में फिक्स्ड कॉस्ट का ऑपरेटिंग Leverage का एलिमेंट है। यह आपका ऑल्टरनेट फॉर्मूला यहां पे बन गया था। अच्छा, इसी हिसाब से फाइनेंशियल Leverage का कॉन्सेप्ट हमने यहां पे किया था। अब फाइनेंशियल Leverage में अगर इनकम स्टेटमेंट से देखें तो हमें ईबीआईटी से ईबीआईटी से आगे ईबीटी तक आकर दिखाना है, क्योंकि ईबीआईटी और ईबीटी के बीच में ही इंटरेस्ट नाम का फाइनेंशियल Leverage का कंपोनेंट एग्जिस्ट कर रहा है। तो इसका फॉर्मूला हमने बनाया था percentage change in EBT divided by percentage change in EBIT. कभी भी फॉर्मूले में कंफ्यूज हो जाओ, याद ना आए फॉर्मूला, हमेशा ये लॉजिक सोच लेना कि पहली बात फॉर्मूले को डिनोमिनेटर से समझा जाता है, कई बारी मैंने आपको ये बात बोली है। दूसरी बात, इस फॉर्मूले का मतलब क्या है, अल्टीमेटली फाइनेंशियल Leverage क्या कह रहा है कि ईबीआईटी में कितना चेंज होगा तो उसकी वजह से ईबीटी में कितना चेंज हो जाएगा। एक तरह से अगर इसको समअप करें, जो आपका ऑपरेटिंग Leverage था वो कह रहा था सेल में कितना चेंज होगा तो उसकी वजह से ईबीआईटी में कितना चेंज होगा, क्योंकि बीच में ऑपरेटिंग Leverage का फिक्स्ड कॉस्ट प्रेजेंट था। फिर financial Leverage कह रहा है, अब ऑपरेटिंग Leverage ने सेल से ईबीआईटी तक तो आपको लाके छोड़ दिया, अब आगे का काम financial Leverage कर रहा है कि ईबीआईटी में कितना चेंज होगा तो उसकी वजह से ईबीटी में कितना चेंज होगा, क्योंकि बीच में financial Leverage का एलिमेंट इंटरेस्ट एग्जिस्ट कर रहा है। ठीक है ना, ये आपका फॉर्मूला बन गया था, पहला फॉर्मूला financial Leverage का। इसका फिर ऑल्टरनेट फॉर्मूला था जो कि मैक्सिमम क्वेश्चंस पे वही अप्लाई होता है, existing EBT divided by existing EBIT। ठीक है ना, ये आपका ऑल्टरनेट फॉर्मूला बन गया था, क्योंकि इन दोनों के बीच में ऑल्टरनेट फॉर्मूले में भी कंफ्यूज मत होना, ईबीआईटी से कंट्रीब्यूशन के बीच में, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ये यहां पे मैंने रिवर्स लिख दिया, sorry, contribution divided by EBIT, मैंने कमेंट्स बाद में देखे, और यहां पे EBIT divided by EBT, sorry sorry sorry, ये ध्यान रख लेना, सॉरी गलती से मैंने यहां पे फॉर्मूला भाई उल्टा लिख दिया था। यहां पे कंट्रीब्यूशन, पहले तो अब ये परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला, तो सेल्स में कितना चेंज आया उसकी वजह से ईबीआईटी में कितना चेंज हो जाएगा, बीच में फिक्स्ड कॉस्ट का एलिमेंट ऑपरेटिंग Leverage, और उसके बाद financial Leverage ईबीआईटी में कितना चेंज होगा उसकी वजह से ईबीटी में कितना चेंज हो जाएगा, क्योंकि बीच में इंटरेस्ट लाई कर रहा है। उसके बाद जो ऑल्टरनेट फॉर्मूला हमने यहां पे बनाया, कंट्रीब्यूशन से ईबीआईटी के बीच में फिक्स्ड कॉस्ट लाई कर रहा है, इनकम स्टेटमेंट से अगर हम देखें कंट्रीब्यूशन से ईबीआईटी के बीच में फिक्स्ड कॉस्ट, तो वो आपका ऑपरेटिंग Leverage, ईबीआईटी से ईबीटी के बीच में इंटरेस्ट, तो वो आपका financial Leverage का फॉर्मूला। और उसके बाद कंबाइंड Leverage का फॉर्मूला, इसके लिए हमने यहां पे सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट किया था, DCL, degree of combined leverage is equal to degree of operating leverage multiply by degree of financial leverage. तो कहने का मतलब चाहे परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला हो चाहे आपका ऑल्टरनेट फॉर्मूला हो, दोनों फॉर्मूले का मल्टीप्लीकेशन देख लो आप। तो यहां पे परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी से परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी कट जाएगा, नेट फॉर्मूला आपके पास क्या बचेगा, percentage change in EBT divided by percentage change in sales. तो एक तरह से कंबाइंड Leverage में हमने क्या बात करी थी, डायरेक्टली सेल्स से ईबीटी तक आना है, क्योंकि बीच में फिक्स्ड कॉस्ट और इंटरेस्ट दोनों कवर्ड अप हो गए। तो ये फॉर्मूला क्या डिनोट कर रहा है, सेल्स में कितना चेंज होगा तो उसकी वजह से ईबीटी में कितना चेंज हो जाएगा। और इसी का ऑल्टरनेट फॉर्मूला जो मेन फॉर्मूला था उसका मल्टीप्लीकेशन कर दो, तो यहां से ईबीआईटी से ईबीआईटी कट जाएगा, आपके पास बच जाएगा alternate formula contribution divided by EBT. एक तरह से ये फॉर्मूला कंट्रीब्यूशन से ईबीटी के बीच में एक तो फिक्स्ड कॉस्ट आ गया ऑपरेटिंग और एक इंटरेस्ट आ गया फाइनेंशियल Leverage, ये आपका इसका ऑल्टरनेट फॉर्मूला बन गया था। कॉन्सेप्ट तो थे सर यहां पे इतने से। अब यहां पे एक दो चीजें, पहली बात मान लो मैं आपको कहूं, जैसे आपकी बुक में भी एक क्वेश्चन है, पहला ही क्वेश्चन था बल्कि आपकी बुक का, एक कंपनी ए का डेटा दे रखा है, एक कंपनी बी का डेटा दे रखा है, इनकम स्टेटमेंट का सारा डेटा आपको दे रखा है और आपको बोला है कंपनी ए के लिए भी डीओएल और डीएफएल निकालिए, कंपनी बी के लिए भी डीओएल और डीएफएल निकालिए। या तो ऐसे आपको डेटा दे रखा है या फिर सिर्फ कंपनी ए के लिए डेटा दे रखा है और मान लो 2010 का डेटा दे दिया और 2011 का डेटा दे दिया, कौन सा डेटा? इनकम स्टेटमेंट का सारा डेटा, और आपसे बोला 2010 का भी डीओएल डीएफएल बताओ और 2011 का भी डीओएल डीएफएल बताओ। मैं इन दोनों केसेस में आपसे एक सवाल यह पूछना चाह रहा हूं कि यहां पे परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला लगेगा ऐसे क्वेश्चन में या ऑल्टरनेट फॉर्मूला एग्जिस्टिंग वाला फॉर्मूला लगेगा। सर चाहे ये वाला केस हो जहां पे दो कंपनीज का डेटा दे दिया और आपसे दोनों कंपनीज का आपको डीओएल डीएफएल निकालने को बोला है, आपका परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा, ऑल्टरनेट फॉर्मूला लगेगा, और यहां पे भी आपका ऑल्टरनेट फॉर्मूला लगेगा। कहने का मतलब आपसे individual company A, individual company B या एक ही कंपनी का इंडिविजुअल 2010 का और 2011 का Leverage मांगा है तो परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला नहीं निकाल लगाएंगे आप, ठीक है ना। ये मैं आपको स्पेसिफिकली इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कई बार कंफ्यूजन हो जाती है कि सर परसेंटेज चेंज वाले फॉर्मूले के लिए हमें दो डेटा चाहिए होंगे, दो ईयर्स के, दो क्वार्टर्स के, दो मंथ्स के, व्हाटएवर, तभी हम चेंज निकाल पाएंगे और तभी परसेंटेज में उसको कन्वर्ट कर पाएंगे। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लेना, मांगा क्या है अल्टीमेटली, सीधा कहीं अंधाधुंध कि दो डेटा दे दिए चलो जी माइनस करके परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला लगा दो, ऐसा मत कर देना, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद यहां पे एक दो थ्योरेटिकल टाइप के कुछ क्वेश्चंस आपके बनते हैं जो कि एग्जामिनर पूछ सकता है आपसे। बीटा आपकी बुक में भी था बल्कि ये क्वेश्चन, बीटा और Leverage इनको लिंक करना। बड़ी सिंपल सी बात है, Leverage का मतलब क्या होता है? रिस्क। बीटा का भी मतलब क्या होता है? रिस्क फैक्टर या रिस्क इंडेक्स। तो क्या मैं यहां पे सिंपल सी ये बात बोल सकता हूं, जिस कंपनी का Leverage ज्यादा उस कंपनी का बीटा भी ज्यादा होगा? बिल्कुल सही। तो यहां पे आपके पास क्वेश्चंस किस तरीके के बनते हैं, आपके पास क्वेश्चन इस तरीके का, चार कंपनीज का डेटा दे दिया और इन चारों कंपनीज का आपको बीटा दे देगा, ठीक है। पहले तो बोल देगा इन चारों कंपनीज का बाकी डेटा के हिसाब से Leverage निकाल लो, वो फाइनेंशियल Leverage या ऑपरेटिंग Leverage या कंबाइंड Leverage, किसी का भी जिसका भी डेटा आपको दे रखा होगा। तो पहले तो Leverage निकालने को बोल देगा और उसके बाद बोलेगा कि जरा कंबाइंड करना, लिंक करना बीटा और Leverage के कॉन्सेप्ट को। तो बस आपको इतनी लाइन लिखनी होगी, जिस कंपनी का बीटा मैक्सिमम होगा उसका Leverage भी यहां पे सबसे ज्यादा आ रहा होगा, और जिस कंपनी का बीटा यहां पे मिनिमम होगा उसका Leverage भी देख लेना यहां पे सबसे मिनिमम आ रहा होगा, और अकॉर्डिंगली यही बात आपको वहां पे कोट करनी है, ठीक है ना। उसके बाद हमारी बुक का एक स्पेसिफिक क्वेश्चन था, उसके स्पेसिफिक क्वेश्चन के रेफरेंस में मैं बात कर रहा हूं। कोई डाउट? अच्छा अच्छा, यहां तक कोई डाउट हो प्लीज लिख दो। जो वो वाला था आपने बोला वो रिवर्स मैंने लिख दिया था, वो तो मैंने ठीक कर दिया।
अच्छा, आश, आशना मैडम भी आई हैं, नालायक हैं ये। चलो तब तक यहां तक का अगर कोई डाउट है तो आप बताइए, मैं आगे बढ़ता हूं। <clears throat> डाउट फिर मैं रीड कर लूंगा आपका यहां पे। अच्छा, उसके बाद एक पर्टिकुलर क्वेश्चन था जिसमें आपसे अर्निंग यील्ड मांगी थी, अर्निंग यील्ड, और इसी तरीके से इसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपसे मांगा था एक कवर फॉर प्रेफरेंस डिविडेंड। एक बारी फटाफट से इसकी बात कर लेते हैं। पहली बात, अर्निंग यील्ड मांगी थी क्वेश्चन में, लेकिन मैंने आपको साथ के साथ डिविडेंड यील्ड का कॉन्सेप्ट भी बता दिया था। यील्ड अब दो तरीकों की हो सकती है, एक अर्निंग यील्ड और एक डिविडेंड यील्ड। कौन सी दवाई की बात कर रहा है रौनक ये? जो मैं सोच रहा हूं तो उसी दवाई की बात कर रहा है, नालायक, उसका टाइम नहीं हुआ अभी। <laughs> अच्छा सुनो, तो यहां पे यील्ड अब दो तरीकों की हो सकती है, एक अर्निंग यील्ड और एक डिविडेंड यील्ड। अब अर्निंग यील्ड का मतलब क्या है कि जिसने पैसा लगाया है कंपनी में, आपने उसके लिए कितना कमाया है। और इसी तरीके से डिविडेंड यील्ड का मतलब है जो आपने किसी के लिए कमाया है उस कमाई में से उनको बांटा कितना परसेंटेज है। सो बेसिकली अर्निंग यील्ड का यहां पे फॉर्मूला बनता है earnings for equity share holders divided by equity share capital into hundred. Equity वालों ने कितना पैसा आपकी कंपनी में लगाया, उनके लिए आपने, इक्विटी वालों के लिए आपने कमाया कितना। Earnings for equity share holder में से इक्विटी का डिविडेंड बांटते हैं, रिटेन करते हैं। और इसी तरीके से डिविडेंड यील्ड का फॉर्मूला क्या बनेगा, ये जो आपने अर्निंग्स कमाई है इनके लिए, इसमें से इनको बांटा कितना है, that is total dividend divided by equity share capital into hundred. अच्छा, यहीं से आपके मन में आ सकता है सर मैं इस फॉर्मूले की जगह अर्निंग यील्ड के earnings for equity share holder divided by equity share capital की जगह क्या मैं ये फॉर्मूला लगा सकता हूं, EPS divided by MPS into hundred? बिल्कुल लगा सकते हो। क्या सर मैं यहां पे dividend divided by equity share capital की जगह DPS divided by MPS into hundred लगा सकता हूं? बिल्कुल लगा सकते हो अर्निंग यील्ड और डिविडेंड यील्ड के लिए ये फॉर्मूलेज भी, ठीक है ना। फॉर द सिंपल रीजन, यहां पे एक तरह से मैंने टोटलिटी में फॉर्मूला लगाया, यहां पे पर शेयर के हिसाब से फॉर्मूला लगाया, बात वही है, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद अब बात कर लेते हैं कवर फॉर प्रेफरेंस डिविडेंड। पहली बात, ये एक तरह से आपकी कवरेज रेशो है, रेशोज का चैप्टर भी आप कर चुके हैं। तो एक होती है प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज रेशो, एक होती है इक्विटी डिविडेंड कवर, इस तरीके की और भी कई सारी रेशोज होती हैं, preference dividend coverage ratio, equity dividend coverage ratio, interest coverage ratio. Coverage ratio का कोई भी फॉर्मूला आ जाए, कोई भी क्वेश्चन आ जाए, मैंने आपको उसका फॉर्मूला बनाने का लॉजिक बता रखा है।
डिनोमिनेटर में लिखते हैं जिस इनकम से वो खर्चा बटना हो, सॉरी न्यूमरेटर में लिखते हैं जिस इनकम से वो खर्चा बटना हो, और डिनोमिनेटर में लिखते हैं खुद वो खर्चा। दोबारा रिपीट करता हूं, न्यूमरेटर में जिस इनकम से वो खर्चा बटना हो और डिनोमिनेटर में खुद वो खर्चा। प्रेफरेंस डिविडेंड कौन सी इनकम से बटता है? अर्निंग्स आफ्टर टैक्स। तो एक तरह से न्यूमरेटर में आ जाएगा earnings after tax divided by खुद वो खर्चा प्रेफरेंस डिविडेंड। मान लो earnings for earnings after tax दो लाख रुपए की कमाई और प्रेफरेंस डिविडेंड मान लो वन लाख का है, तो ये आंसर जो यहां पे टू आएगा ना, कवर फॉर प्रेफरेंस डिविडेंड, इस टू से डिनोट क्या हो रहा है कि जितना मेरे को प्रेफरेंस डिविडेंड बांटना है उस प्रेफरेंस डिविडेंड को बांटने के लिए जो इनकम चाहिए वो उसकी डबल है, मतलब सफिशिएंट इनकम है मेरे पास प्रेफरेंस डिविडेंड बांटने के लिए। इसी लॉजिक के हिसाब से इक्विटी डिविडेंड कवरेज रेशियो का फॉर्मूला बनाओ, कौन सी इनकम से इक्विटी डिविडेंड बढ़ता है? Earnings for equity share holders divided by equity dividend, ठीक है ना। यहीं से मैं आपको बोल दूं, मान लो पेपर में क्वेश्चन आ जाए इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, तो कौन सी इनकम से इंटरेस्ट बढ़ता है? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय खुद वो खर्चा इंटरेस्ट, ठीक है ना। इस तरीके से आपके पास यहां पे ये सारा बन जाएगा। अच्छा, इसी क्वेश्चन में एक एक्स्ट्रा चीज और मांगी थी, net fund, net fund flow. अब नेट फंड फ्लो का एक तरह से मतलब ये होता है, आप जो पूरी इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं <clears throat> यहां पे आप सभी तरीकों के खर्चे माइनस कर देते हैं। बेसिकली मैं रेफरेंस किस चीज में बात कर रहा हूं, जो आप ये फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करते हैं, इसमें कैश वाली फिक्स्ड कॉस्ट भी माइनस हो जाती है जिसमें एक्चुअली में कैश का आउटफ्लो हुआ है, और इसमें नॉन कैश वाली fixed cost that is depreciation जैसे नॉन कैश एक्सपेंडिचर भी क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट होते हैं माइनस हो जाते हैं, और आपके पास यहां पे एंड में रिटेन्ड अर्निंग्स बचती है। मैं यहां पे यह तो बात कर सकता हूं कि ये जो रिटेन्ड अर्निंग्स बची है इसका मतलब जरूरी नहीं है कि जितना रिटेन्ड अर्निंग्स आ रही है एग्जैक्टली मेरे पास कैश में भी उतना पैसा पड़ा होगा, हो सकता है उससे ज्यादा हो। कहने का मतलब मैंने अगर यहां पे डिप्रिसिएशन के नाम पे मान लो पचास हजार माइनस करे हैं और ये सब माइनस करने के बाद मेरे पास रिटेन्ड अर्निंग्स मान लो मैं बोलूं यहां पे नब्बे हजार बची हैं, मेरे पास एक्चुअली में कैश में पैसा नब्बे हजार से ज्यादा होगा, क्योंकि मैंने रिटेन्ड अर्निंग्स तक पहुंचने के लिए डिप्रिसिएशन जैसा नॉन कैश एक्सपेंडिचर माइनस कर रखा है। नेट फंड फ्लो का मतलब है एंड में जो आपके पास बचा है एक्चुअली इन कैश कितना है। तो यहां पे हम फॉर्मूला क्या बनाते हैं, जो भी आपने एंड में रिटेन्ड अर्निंग्स वगैरह आई हैं उसमें जो नॉन कैश एक्सपेंडिचर आपने माइनस कर रखे हैं उनको आप एड बैक कर दीजिए, आपके पास नेट फंड फ्लो आ जाएगा यहाँ पे। और इसी तरीके से मान लो क्वेश्चन इस तरीके से फ्रेम हो जाए, कोई नॉन कैश इनकम आपने ऐड कर रखी है तो उसको माइनस कर दो। कहने का मतलब है नॉन कैश का रिवर्सल करना है आपको यहाँ पे, ठीक है ना। This is it. ये थे आपके सारे Leverage के हमारे कॉन्सेप्ट। फटाफट से एक बारी अपनी रिसेंट आरटीपी का क्वेश्चन पिक करते हैं, ठीक है ना। अच्छा, क्योंकि इसमें हमारे पुराने नालायक भी हैं मई 20 वाले, जो कि अब नवंबर 20 वाले ही बन गए हैं। बच्चे कहेंगे सर बार बार मत बोलो ये बात, कोई बात नहीं। तो मेरे को एक बार आप सब भी बता दो यार, स्पीड ठीक है, बहुत ज्यादा फास्ट तो नहीं लग रही और बहुत ज्यादा स्लो तो नहीं लग रही?
बताओ बताओ बताओ, कोई बोलता ही नहीं, ऐसे तो फिर मैं नाराज हो जाऊंगा तुमसे। बच्चे कहेंगे हाँ हो जाओ, कोई दिक्कत थोड़ा ना है। ठीक है जी, ओके ओके। आइए फिर नवंबर 20 की आरटीपी का क्वेश्चन नंबर 4 है आपका Leverage से। चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। The capital structure of PS Limited for the year ended 31st March 2020। अच्छा एक मिनट, एक बात मेरे को पहले इस क्वेश्चन को शुरू करने से पहले एक बात और बोलनी है। वैसे तो मेरे को क्लास के स्टार्टिंग में एक बात बोलनी थी, मैंने क्लास में भी हमेशा बोला और मेरे को याद है मैंने मई 20 वाले बैच की जब क्लासेस रेगुलर क्लासेस चल रही थी तब भी बोला था, ये नवंबर 20 वाले जो नालायक हैं उनकी क्लासेस में भी बोला था, फिर भी आधे से ज्यादा नालायकों को यह डाउट है, तो मैं अभी दोबारा बोल रहा हूं। सर लीजेस का चैप्टर आपके सिलेबस में है, आपके स्टडी मैट में अलग से नाम दे रखा हो नहीं दे रखा हो, आरटीपी में लीजेस का क्वेश्चन भी नहीं है, मेरे को उस बात से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि एक बड़ी सिंपल सी बात है, मैं भी पागल तो हूं नहीं कि एवं ही मेरे को मेरे मन में आया चलो फ्री में बच्चों को एवं ही एक एक्स्ट्रा चैप्टर पढ़ाया जाए जो सिलेबस में नहीं है। तो मैं आपको, ताकि इस बात पे आपको विश्वास हो जाए पूरे तरीके से, बहुत बहुत नालायकों ने यह सवाल पूछा क्योंकि कि लीजेस करना है या नहीं करना है। आपका मई 20 का तो एग्जाम हुआ नहीं, नवंबर 2019 का भी जो एग्जाम था FM का, उसमें आपका लीजेस से क्वेश्चन आया हुआ है। ये मैं आपको दिखाऊंगा पहले एक बारी। ये आपका क्वेश्चन नंबर 4, इसकी बस लास्ट लाइन देख लो। Discount the incremental cash flows under each option and decide which option is better, buy or lease. तो ये लीज का क्वेश्चन था कि बैंक लोन पे एसेट लें या लीज पर एसेट ले आए, और 10 नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है ना। तो सिलेबस में है ये चैप्टर, तो इसमें प्लीज कभी कंफ्यूज मत होना, करना है ये चैप्टर। चलिए The capital structure of PS Limited for the year ended 31st March 2020 consisted as below. So, uh, आपको डेटा दिया हुआ है, equity share capital, face value 100 each, 10 lakh rupee, 10% debentures 100 each, 10 lakh rupee. During the year 2019-20, sales decreased to 1 lakh units as compared to 1,20,000 units in the previous year. However, the selling price stood at rupee 12 per unit and variable cost at, at rupee 8 per unit for both the years. The fixed expenses were at rupees 2 lakh per annum and the income tax rate is 30%. तो आपको दो इयर्स का एक तरह से डेटा दिया हुआ है। पिछले साल 1,20,000 यूनिट्स की सेल हुई और करंट ईयर में 1 लाख यूनिट्स की सेल हुई है। सेलिंग प्राइस और variable cost per unit constant रहेगा, पिछले साल भी करंट ईयर भी। और आपको फिक्स्ड एक्सपेंसेस 2 लाख रुपए दे रखे हैं, इनकम टैक्स का रेट 30% और इंटरेस्ट आपके पास यहां से आ जाएगा 10% डिबेंचर्स हैं 10 लाख के। You are required to calculate the following: degree of financial leverage at 1,20,000 units and 1 lakh units, degree of operating leverage at 1,20,000 units and 1 lakh units, percentage change in EPS. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, फटाफट से खुद से स्टार्ट करिए, मैं भी कर रहा हूं आपके साथ साथ, कहीं पे भी कंफ्यूजन आए देख लीजिएगा, वैसे है बड़ा सिंपल क्वेश्चन। आइए तो इनकम स्टेटमेंट बना लेंगे पहले। Calculation of operating leverage and EPS, तो साथ में कर लेते हैं दोनों ईयर्स का, बाद में मेंशन कर देंगे कि कौन सा आंसर कौन से पार्ट का है। दो ईयर्स क्या क्या थे, during the year sales increase decreased, तो 1920 प्रीवियस ईयर, फिर 2018-19। तो सबसे पहले सेल्स लास्ट ईयर 1,20,000 यूनिट्स बिकी, सेलिंग प्राइस पर यूनिट 12 थी, तो 14,40,000। करंट ईयर 1 लाख यूनिट्स बिकी तो 12 लाख की sale minus variable cost 8 rupee per unit थी, कर लास्ट ईयर 1,20,000 यूनिट्स इंटू 8, 9,60,000 और करंट ईयर 8 लाख, आपके पास कंट्रीब्यूशन आ जाएगा 4,80,000 और यहां पे 4 lakh minus fixed cost, fixed cost है आपके पास 2 लाख, अकॉर्डिंगली आपके पास यहां पे ईबीआईटी आ जाएगा 2,80,000 और 2 लाख। माइनस करेंगे यहां से इंटरेस्ट। इंटरेस्ट के लिए आपके पास 10% डिबेंचर्स 10 लाख, तो 1 लाख का आपके पास इंटरेस्ट भी आ जाएगा, दोनों केसेस में सेम रहेगा। आपके पास ईबीटी आ जाएगा 1,80,000 और यहां पे 1 लाख। माइनस करेंगे यहां से टैक्स। टैक्स का रेट आपको 30% दिया हुआ है, 54,000, यहां पे 30,000। आपके पास यहां पे ईएटी आ जाएगा 1,26,000 और यहां पे 70,000। बाय द वे इसके अलावा और कोई डेटा नहीं है, तो प्रेफरेंस का डेटा नहीं है, तो प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं है, मतलब ईएटी ही आपके पास आपके लिए क्या हो गया, earnings for equity share holders. ऐसी बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि ईपीएस भी निकालना है और ईपीएस के लिए फॉर्मूला क्या लगता है, earnings for equity share holders divided by number of equity shares. तो यहीं पे divided by number of equity shares, ठीक है जी। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स आपके पास आ जाएंगे 100 ईच, तो ये आ जाएगा 10,000 शेयर्स। आपके पास ईपीएस आ जाएगी यहां पे 7, 12.6। अच्छा, इसके अलावा आपको डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग Leverage, पहले हमेशा फॉर्मूला कोट करिएगा। कौन सा फॉर्मूला लगेगा, दो डेटा है, परसेंटेज चेंज वाला लगा दूं, नहीं, दोनों का अलग अलग आपसे स्पेसिफिकली क्वेश्चन ने मांगा है दोनों ईयर्स का, तो एग्जिस्टिंग वाला फॉर्मूला, डीओएल का formula contribution divided by EBIT. Contribution था आपके पास 480 और 280, और इसी तरीके से यहां पे कंट्रीब्यूशन था आपके पास 4 लाख और ईबीआईटी 2 लाख। ये तो आ जाएगा 2, ये आ जाएगा 1.71। उसके बाद डिग्री ऑफ financial Leverage, इसका formula EBIT divided by EBT. EBIT तो वही 2,80,000 और ईबीटी था 1,80,000।
और यहां पे 2 लाख डिवाइडेड बाय ईबीटी था यहां पे 1 लाख, यहां पे ये भी 2 आ जाएगा, ये आ जाएगा 1.56, ठीक है ना। Degree of operating leverage, financial leverage भी आ गया। एक चीज आपसे और मांगी थी क्वेश्चन ने specifically, percentage change in EPS. अभी आपने ईपीएस निकाला है सिर्फ, अब परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, तो पहले चेंज इन ईपीएस, ईपीएस आपकी डिक्रीज हुई है, is equal to decrease in EPS 12.6 थी या 12.5, सॉरी 12.6 से 7 हो गई है, तो कितने का डिक्रीज आया? 5.6। परसेंटेज चेंज इन ईपीएस 5.6 का चेंज आया इन द बेस ईपीएस जो कि प्रीवियस ईयर की थी, दैट इज 12.6 इन 200, 44.44% का चेंज आया है, दैट इज डिक्रीज आया है। अब यहां पे मार्क कर लो बस कौन सा पार्ट क्या था। ए पार्ट में आपसे फाइनेंशियल लिवरेजेस मांगे थे, तो जो आपने यहाँ पे डीएफएल निकाला है दोनों का, ये आपके ए पार्ट का आंसर है। बी पार्ट में आपसे ऑपरेटिंग लिवरेजेस मांगे थे, तो ये आपके बी पार्ट का आंसर है, और ये परसेंटेज चेंज इन ईपीएस आपके पास सी पार्ट का आंसर है। ये था आपका क्वेश्चन, बिल्कुल सही सभी का आंसर। ठीक है अर्चना, ठीक है मानवी, ठीक है अद्या, ठीक है जी, ठीक है। तो आई होप आपको ये वाला चैप्टर तो रिवाइज हो गया। एक काम करते हैं, एक स्टडी मैट का भी क्वेश्चन पिक कर ही लेते हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि मेरे को पता है खुद से तो तुम कुछ करोगे नहीं, नालायक हो। स्टडी मैट का एक क्वेश्चन पिक कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको इस चैप्टर के जो हमारी वाली बुक थी अपनी वाली, उसके क्वेश्चंस मार्क करवा दूंगा जो प्रैक्टिस के लिए अब आपको करने हैं लास्ट रिवीजन के लिए। वैसे तुम मई वाले नल्लों ने अभी तक क्या किया इतने टाइम तक? मेरे को तो लग रहा था तीन चार बारी रिवाइज कर लिया होगा कम से कम FM तुमने। तीन ही क्वेश्चन है बताओ स्टडी मैट में, नालायक। तो क्वेश्चन नंबर थ्री पिक कर लेते हैं फिर। Study mat Illustration 3। Hmm <laughs> Netflix and chill. चलिए इलस्ट्रेशन नंबर 3 है आपके स्टडी मैट की। आसान सा वैसे देखने से आसान सा क्वेश्चन लग रहा है, पढ़ लेते हैं फिर भी एक बारी। A firm's details are as under. Data आपको दिया हुआ है सेल्स 24 लाख 100 पर यूनिट। पार्टी करी है नहीं रौनक, इस टाइम पे तो कोई पार्टी नहीं चाहिए, कोई पार्टी नहीं करनी। Variable cost 50%, fixed cost 10 lakh. It has borrowed rupees 10 lakh at 10% per annum and its equity share capital is rupees 10 lakh, rupees 100 each. आपसे मांगा है operating leverage, financial leverage, combined leverage. इसके लिए तो इनकम स्टेटमेंट का फॉर्मेट बनाना होगा। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आरओआई आपसे मांगा है। बाय द वे आरओआई का फॉर्मूला, सॉल्यूशन मत देखना अभी इसका, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा बाद में। पहले रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का फॉर्मूला क्या है। अल्टीमेटली जिस जिसने एक कंपनी में पैसा लगाया है, कौन कौन पैसा लगाता है? मेनली इक्विटी से पैसा आता है, प्रेफरेंस से पैसा आता है, डेट से पैसा आता है। इन सबके पैसों पे आपने कमाया क्या है? इन सबके पैसों पे आपने कमाई तो ईबीआईटी है। ईबीआईटी को फिर आपने इन सब लोगों में बांटा है। डेट वालों के लिए इंटरेस्ट बांट दिया, सरकार ने बीच में आके अपना टैक्स ले लिया, प्रेफरेंस वालों को डिविडेंड बांट दिया, जो बचा वो इक्विटी वालों का हो गया या कंपनी ने रिटेन कर लिया। तो कहने का मतलब है इन्वेस्टमेंट जो हुई थी कंपनी में उस पर आपने ईबीआईटी कमाया, तो फॉर्मूला क्या बनेगा? EBIT divided by total investment, that is capital employed, ठीक है ना। उसके बाद E part, if sales increased by 6 lakh what will be the new EBIT, ये अभी देखेंगे। ये operating leverage, financial leverage, combined leverage पे बेस्ड है। तो पहले तो इनकम स्टेटमेंट बना लेते हैं, आइए। तो सबसे पहले तो सेल्स, सेल्स आपको क्वेश्चन में 24 लाख की दी हुई है, minus variable cost, variable cost 50%, 12 lakh, contribution आ जाएगा आपके पास 12 lakh, minus fixed cost, fixed cost है आपके पास 10 लाख, एक मिनट 10 लाख ही है ना, हाँ। आपके पास यहां पे ईबीआईटी आ जाएगा 2 लाख। उसके बाद क्वेश्चन में it has borrowed rupees 10 lakh at 10% per annum, यहां से इंटरेस्ट आ जाएगा 1 लाख का, 10 लाख का 10% माइनस इंटरेस्ट वन लाख, ईबीटी बच जाएगा आपके पास वन लाख। टैक्स का रेट भी क्वेश्चन में दिया हुआ था, शायद नहीं दिया हुआ, छोड़ो फिर, टैक्स का रेट दिया नहीं हुआ तो यही आपके पास ईएटी बन गया। अच्छा, प्रेफरेंस से पैसा, प्रेफरेंस से पैसा भी नहीं है, तो यही आपके पास एक तरह से earnings for equity share holders बच गया, ठीक है ना। टैक्स का रेट नहीं है। चलो अब यहां पे सबसे पहले operating leverage, degree of operating leverage, formula contribution divided by EBIT। कितना आसान सा क्वेश्चन है बताओ। Twelve lakh divided by two lakh, six. उसके बाद डिग्री ऑफ financial Leverage आपसे मांगा है, EBIT divided by EBT, two lakh divided by one lakh, ये आ जाएगा टू। उसके बाद आपसे कंबाइंड Leverage भी मांगा है, डिग्री ऑफ कंबाइंड Leverage, यहां पे हम लगा देते हैं डीओएल मल्टीप्लाई बाय डीएफएल। आप ऑल्टरनेट फॉर्मूला भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, बिल्कुल सही तुषार, रिया, सबका सही है, आशना। चलो अब ये तीन पार्ट्स हो गए आपके, ए, बी और सी। उसके बाद आपसे मांगा है डी पार्ट में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। अब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के लिए ईबीआईटी डिवाइडेड बाय कैपिटल, तो ईबीआईटी आपने कितना कमाया है, two lakh divided by total capital से कितना पैसा था, डेट से दस लाख, शेयर कैपिटल से दस लाख, टोटल दो लाख, सॉरी बीस लाख, टेन परसेंट आ जाएगा ये। अच्छा, इसी से रिलेटेड साथ ही साथ एक बारी सॉल्यूशन में देख लो, क्योंकि आपके मन में कंफ्यूजन आ सकती है अगर बाद में आप सॉल्यूशन देखेंगे स्टडी मैट का। तो यहां पे इन्होंने आरओआई फिफ्टी थाउजेंड से कर रखा है। सर फिफ्टी थाउजेंड कहां से आ गया? अगर आप यहां पे सॉल्यूशन देखेंगे, <clears throat> यहां पे टैक्स इन्होंने फिफ्टी परसेंट माइनस किया हुआ है। एक मिनट, टैक्स, टैक्स क्वेश्चन में था क्या? नालायक, टैक्स तो क्वेश्चन में था ही नहीं। तो इन्होंने अपने मन से टैक्स अज्यूम करके 50% ईएटी निकाल दिया। अच्छा, उसके बेसिस पे भी चलो मान लो टैक्स दिया भी होता तो भी तो सर क्वेश्चन ने रिटर्न ऑन इक्विटी थोड़ा ना मांगा है, क्वेश्चन ने तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मांगा है। अब यहां पर अगर आप यहां पे स्पेसिफिकली देखेंगे भी उसने मेंशन भी कर रखा है, here ROI is calculated as ROE. Paper में अपना ऐसा ओवर स्मार्ट दिमाग मत लगाया ना, ठीक है ना। वो उन्होंने यहां पे सेल्फ एक्सप्लेनेशन वगैरह के लिए स्टडी मैट में टैक्स वगैरह रेट अपने आप अज्यूम करके ये सब कर रखा है। मैंने आपको कई बार ही बताया है, कभी किसी फिगर की, अमाउंट की, किसी परसेंटेज की अजम्पशन कभी नहीं लेनी आपको, और इस तरीके से कभी नहीं करना। क्वेश्चन ने रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कहा है, आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का ही फॉर्मूला लगाएंगे। क्वेश्चन ने रिटर्न ऑन इक्विटी कहा है, आप रिटर्न ऑन इक्विटी का ही फॉर्मूला लगाएंगे। अपने मन से आप इस तरीके से नहीं बोलेंगे, ठीक है ना। यहां पे इन्होंने बुक में क्वेश्चन ही बदल दिया, प्लीज पेपर में मत करिएगा, ये मत बोलना कि सर स्टडी मैट ने कर रखा है। आप इंस्टीट्यूट की इस चीज को मानो, स्टडी मैट में कर दिया, पेपर में कराओगे गलत कर देंगे, ठीक है ना। तो प्लीज इस चीज का ध्यान रखिएगा। हाँ वही बताया तुषार, अपने आप नहीं लेना। और बाय the way यहां से अगर बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी का फॉर्मूला, रिटर्न ऑन इक्विटी का फॉर्मूले का मतलब क्या है? इक्विटी वालों ने क्या पैसा लगाया और उस पे क्या कमाया। तो इक्विटी वालों के लिए हम एक तरह से earnings for equity share holders कमाते हैं divided by equity share capital. Return on investment की जब बात करते हैं तो सभी ने कितना पैसा लगाया और उस पे कितना कमाया, दैट इज ईबीआईटी, ठीक है ना। By the way last part इस क्वेश्चन का, लास्ट पार्ट में आपसे मांगा था कि अगर सेल्स कहां गया, if sales increases by 6 lakh what will be the new EBIT. By the way E part आपको सेल्स से ईबीआईटी तक आने को बोल रहा है कि सेल में अगर इतना चेंज हो गया तो ईबीआईटी कितना होगा। तो सेल से ईबीआईटी तक आपको कौन सा Leverage लेके आएगा, ऑपरेटिंग, फाइनेंशियल या कंबाइंड, पहले तो ये डिसाइड करना है। तो सर इसके बीच में फिक्स्ड कॉस्ट लाई करती है, मतलब डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग Leverage की जरूरत है। अब परसेंटेज चेंज, सेल्स इंक्रीज हो रही है या घट रही है? इंक्रीज हो रही है। Percentage change that is increase in sales, 6 lakh का इंक्रीज है over and above existing sales, existing sales 24 lakh थी। तो पहले तो मैंने यहां से निकाल लिया परसेंटेज चेंज इन सेल्स है कितना, क्योंकि क्वेश्चन में अमाउंट में दे रखा था 25%। सेल्स 25% से इंक्रीज कर रही है और आपका डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग Leverage था 6, 6 का डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग Leverage क्या डिनोट कर रहा है? परसेंटेज चेंज इन सेल्स। अगर 1% का चेंज होता है सेल्स में तो 6% का चेंज होगा इन ईबीआईटी, ठीक है ना। तो सेल्स में अगर 25% का चेंज हुआ तो ईबीआईटी में 25 इंटू 6 इतने परसेंटेज का चेंज ईबीआईटी में हो जाएगा, ये कितना आएगा? 150% इंक्रीज इन ईबीआईटी। तो रिवाइज्ड ईबीआईटी आपके पास कितना आएगा? एग्जिस्टिंग ईबीआईटी था आपके पास 2 लाख, इसमें 150% का इंक्रीज हम शो कर देंगे, बस एज सिंपल एज दैट। ठीक है ना, सभी को समझ आ गया ये? <clears throat> बिल्कुल सही ललित, आशना, मानवी, रिया, सभी का सही है। ठीक है जी, 3 लाख। तो ये था आपका ये स्टडी मैट वाला क्वेश्चन। देखो अब स्टडी मैट का भी क्वेश्चन कितना आसान है, आपका RTP का भी इस चैप्टर का कितना आसान क्वेश्चन था। ये चैप्टर ही वैसे इतना आसान है, ऐसा क्वेश्चन तो अगर आपको पेपर में दिख जाए तो इंस्टीट्यूट को चिट्ठी लिख देना कि हमारे स्टैंडर्ड के क्वेश्चन दो, हम नहीं करते ऐसे क्वेश्चन। चलो, तो ये चैप्टर तो एक तरह से हमारा यहाँ पे खत्म है। अब पहले मैं एक बारी आपको साथ की साथ नेक्स्ट चैप्टर पे आगे बढ़ने से पहले बुक के क्वेश्चन एक बारी मार्क कर लेते हैं, ठीक है ना। अच्छा मेरी एक बात सुनो, ये मैंने वैसे कॉस्टिंग की रिवीजन में भी बोला था, जिन बच्चों ने कॉस्टिंग वाली रिवीजन भी अटेंड करी थी, बहुत ग्रुप्स वाले स्टूडेंट्स, तो मैं अभी दोबारा बोल रहा हूं एक चीज, रिवीजन्स को इस तरीके से करना है कि अगर हम 2 घंटे 1.5 घंटे बैठ के अभी रिवीजन में आप मेरे साथ बैठ के टाइम स्पेंड कर रहे हो, तो आपको इसके बाद एक्स्ट्रा टाइम अपने मन से और ना लगाना पड़े, ठीक है ना। अगर इस क्लास के रिवीजन लेक्चर के बाद भी आपको और टाइम खुद से लगाना पड़ रहा है तो वो खराब बात है, ठीक है ना। तो मेरे कहने का मतलब है हमने ये रिवाइज कर लिया, कॉन्सेप्ट्स रिवाइज कर लिया, आप खुद से भी रिवीजन अगर करते तो यही करते पहले। अब इसके बाद मैं आपको जो क्वेश्चंस कह रहा हूं वो आज की आज, अगर मैं आज आपको 5 क्वेश्चंस भी इस चैप्टर के मार्क करवा रहा हूं वो आप आज की आज निपटा लीजिएगा। सो that ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि 7-8 डेज अगर हम रिवीजन क्लासेस को 7 टू 9 इस तरीके से करते हैं तो आपके एंड से भी साथ के साथ जो आपको बुक में से भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है वो हो चुकी हो तब तक। तो अब आप क्वेश्चन मार्क कर लीजिए Leverage के क्वेश्चन नंबर 5th, 7th बस रीड करने वाला है, रीड करके छोड़ देना, एज सच इसमें कुछ नहीं है, वो बीटा वाले कॉन्सेप्ट पे है इसलिए मार्क करवा दिया ये भी। 11th, ट्वेल्थ, थर्टींथ, ये ट्वेल्थ और थर्टीन जैसे क्वेश्चन एग्जाम में ज्यादा आते हैं, ठीक है ना। तो एकदम एग्जाम सेंट्रिक क्वेश्चन है ट्वेल्थ और थर्टींथ। और एक क्वेश्चन नंबर 15, ये इंपॉर्टेंट लिख देता हूं, इंपॉर्टेंट एज एन पेपर से एक दिन पहले भी इसको जरूर पढ़ जाना, ठीक है ना। वैसे लास्ट पेपर होगा तो आपके पास इतना टाइम तो होगा नहीं सारे क्वेश्चंस पढ़ने का, फिर भी उस एक छुट्टी में इसके कॉन्सेप्ट रिवाइज करके ये एक क्वेश्चन जरूर पढ़ जाना। ये वही वही वाला क्वेश्चन है, cover for preference dividend, earning yield वगैरह ये सब जिसमें मांगा था। एक क्वेश्चन नंबर 16, ये भी इंपॉर्टेंट मार्क कर देता हूं, एग्जाम से एक दिन पहले भी इसको पढ़ जाना। अब मैं यहां पे ना एक दो चीजें और डिस्कस कर लेता हूं। बाय द वे जो क्वेश्चन नंबर 16 है ये क्यों मार्क करवाया है, कई बार आपने नोटिस किया होगा ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जैसे आपको इंटरेस्ट नहीं दे रखा या आपको फिक्स कॉस्ट नहीं दे रखी, कोई एक चीज नहीं दे रखी, तो हम इस तरीके से जिसमें फॉर्मूलेज को सब्स्टिट्यूट करते हैं कि जैसे ऑपरेटिंग Leverage का फॉर्मूला हमने किया कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी, तो मैं इस फॉर्मूले को contribution divided by contribution minus fixed cost करके भी तो लिख सकता हूं, इक्वल्स टू आपके पास आंसर दिया होता है ऑपरेटिंग Leverage का। फिर यहां से हम एक इक्वेशन बनाते हैं, या तो कंट्रीब्यूशन नहीं होता तो इस इक्वेशन से कंट्रीब्यूशन आ जाता है, या फिक्स्ड कॉस्ट नहीं होती कंट्रीब्यूशन होता है तो फिक्स्ड कॉस्ट आ जाती है। तो इस तरीके से जो सब्स्टिट्यूट करके डेटा निकालने वाला क्वेश्चन है वो सिक्सटींथ क्वेश्चन है, इसलिए मार्क करवाया है। और जो ये थर्टींथ क्वेश्चन है इसके रेफरेंस में एक बात कर लेता हूं, यहां पे एक और स्पेसिफिक कई बार क्वेश्चन पूछता है। एक तो आपसे एसेट टर्नओवर निकालने को बोलता है, पहली बात। दूसरी बात, आपको इंडस्ट्री का एसेट टर्नओवर दे देता है, ठीक है ना, इंडस्ट्री के एसेट टर्नओवर रेशियो आपको बता देता है और आपको पूछता है कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जिस कंपनी के रेफरेंस में बात हो रही है उस कंपनी का एसेट टर्नओवर ज्यादा है इंडस्ट्री से या कम है। तो कहने का मतलब पहले बात एसेट टर्नओवर रेशियो का formula asset divided by turnover करूं या टर्नओवर डिवाइडेड बाय एसेट करूं, कभी भी इस बात में कंफ्यूजन हो, क्योंकि मोस्टली नालायक ये फॉर्मूला बनाए आते हैं। फॉर्मूला हमेशा डिनोमिनेटर से समझा जाता है, तो इतनी बात सोच लेना, पहले सेल करी होगी फिर एसेट खरीदे होंगे, या पहले एसेट खरीदे होंगे, मशीनें खरीदी होंगी, बिल्डिंग खरीदी होंगी, उससे प्रोडक्शन करके सेल करी होगी, तो पहले एसेट लगाए होंगे। तो कहने का मतलब कितने एसेट लगाए उससे कितनी सेल कर पाए, तो ये आपका करेक्ट फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले से आपके पास एसेट टर्नओवर आएगी, उसको जो क्वेश्चन की इंडस्ट्री के एसेट टर्नओवर होगी उससे कंपेयर करके ज्यादा होगी तो ज्यादा लिख देंगे, कम होगी कम लिख देंगे, एज सिंपल एज दैट, ठीक है ना। दिस इज इट. ये आपके सारे कॉन्सेप्ट्स थे इस पर्टिकुलर चैप्टर के।
जी आशना बिल्कुल सही बोला है, 150% का तो इंक्रीज था, बिल्कुल सही। सर हम नॉर्मली न्यू इनकम स्टेटमेंट, अच्छा एक मिनट, आ, महिमा ने एक डाउट पूछा, मैं वो बता देता हूं। ठीक है निकुंज, आपने सही बोला है। महिमा ने एक स्पेसिफिकली डाउट पूछा है, वो एक्चुअली मेरे मन से, मेरे मन में था बताने का, स्किप हो गया एकदम से, तो मेरे को याद भी दिला दिया, थैंक यू सो मच। महिमा ने पूछा है सर आपने जो ये क्वेश्चन अभी करवाया स्टडी मैट वाला, इस क्वेश्चन में आपने पहले परसेंटेज चेंज इन सेल्स निकाला, परसेंटेज चेंज इन सेल्स में आपने डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग Leverage का कॉन्सेप्ट मिक्सअप करके वहां से निकाला कि ईबीआईटी में फिर कितना चेंज हो जाएगा, और आपके पास ईबीआईटी में परसेंटेज चेंज आ गया, वहां से आपने रिवाइज्ड ईबीआईटी कंप्यूट करवाया। इसकी बजाय हम सीधा सीधा एक रिवाइज्ड इनकम स्टेटमेंट ही बना लेते। भाई एग्जिस्टिंग सेल 24 लाख है, क्वेश्चन ने कहा है सेल बढ़ जाएंगी 30 लाख हो जाए, 6 लाख से सेल बढ़ जाएंगी, तो रिवाइज्ड सेल्स 30 लाख हो गई। अब 30 लाख रुपए की सेल के हिसाब से हम पूरी इनकम स्टेटमेंट बना देते हैं ईबीआईटी तक की। इसमें से वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर देंगे, कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, फिक्स्ड कॉस्ट माइनस कर देंगे, ईबीआईटी आ जाएगा। तो सर ऐसे भी तो कर सकते हैं। पहली बात, ऐसे भी कर लोगे, ऐसे भी कर लिया, आंसर तो आएगा दोनों में सेम। लेकिन अगर आपने कर दिया ऐसे तो मार्क्स अलॉट नहीं होंगे, आंसर बिल्कुल सेम आएगा, लेकिन यहां पे आपको मार्क्स अलॉट नहीं होंगे। फॉर द सिंपल रीजन, बेटा अगर ऐसे ही काम करना है तो ऑपरेटिंग Leverage और फाइनेंशियल Leverage क्यों सीख रहे हो? पहली चीज, अगर मैं बिल्कुल एग्जाम सेंट्रिक आंसर दूं इसका, ऑपरेटिंग Leverage और फाइनेंशियल Leverage अगर आपसे क्वेश्चन ने कंप्यूट करवाए हैं या आपको क्वेश्चन में दिए हैं, मतलब वो आपसे इस कॉन्सेप्ट में डीओएल का डीएफएल का कॉन्सेप्ट लगवाना चाह रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज, मैंने आपको क्लासेस में भी जब समझाया था और प्रैक्टिकल रेफरेंस जब बताई थी कि डीओएल डीओएफ डीएफएल प्रैक्टिकली जरूरत में कब आता है, प्रैक्टिकली इसको इस तरीके से समझिए कि जब आपको पता चल गया, अब एक पोटेंशियल इन्वेस्टर एनालाइज करता है कि अगर आज मैंने एक कंपनी में 100 रुपए लगाए, मतलब एक इन्वेस्टर अगर आज एक कंपनी का एक शेयर खरीदता है 100 रुपए का, तो उस कंपनी की जो शेयर कैपिटल है वो 100 रुपए से बढ़ेगी। 100 रुपए से अगर उस कंपनी की शेयर कैपिटल बढ़ती है तो उतने से उस कंपनी के एसेट बढ़ेंगे, उतने से उस कंपनी के एसेट बढ़ेंगे तो कंपनी की प्रोडक्शन की कैपेसिटी बढ़ेगी, कंपनी की प्रोडक्शन की कैपेसिटी बढ़ेगी तो सेल बढ़ेगी। तो एक इक्विटी होल्ड, एक पोटेंशियल इक्विटी होल्डर जिसने अभी पैसा लगाया नहीं है, वो डिसीजन लेना चाह रहा है इस कंपनी में पैसा लगाऊं कि ना लगाऊं, तो वो क्या देखेगा कि आज अगर मैं आपकी कंपनी को 100 रुपए देता हूं एग्जाम्पल के लिए, तो आप सेल कितने से बढ़ा देंगे। जब मेरे को यहां पे अब डीओएल पता होगा तो सेल कितने से बढ़ जाएगी, मैं सीधा पूरी इनकम स्टेटमेंट बनाने की बजाय मैं सीधा पता लगा पाऊंगा कि फिर रिवाइज्ड ईबीआईटी कितना आएगा। और जब मेरे पास डीएफएल होगा तो मैं पता लगा पाऊंगा कि ईबीआईटी अगर इतने से बढ़ता है तो ईबीटी कितना आ जाएगा।
और इस ईबीटी में से जो आपकी कंपनी ने अपनी बैलेंस शीट में टैक्स का रेट दिखा रखा है, मैं यहां से टैक्स माइनस करके ईएटी निकाल लूंगा और यहां से आपने अपनी कंपनी की बैलेंस शीट में जो प्रेफरेंशियल कैपिटल दिखा रखी है उससे प्रेफरेंस का डिविडेंड माइनस करके मैं यहां पे अर्निंग्स निकाल लूंगा। एक तरह से पोटेंशियल इन्वेस्टर एनालाइज कर लेगा कि मेरे सौ रुपए लगाने से मेरे लिए अगले साल कंपनी कितना एक्स्ट्रा कमाएगी। इस एनालिसिस के लिए डीओएल डीएफएल निकालने पड़ते हैं, पूरी इनकम स्टेटमेंट, ताकि एक इन्वेस्टर को ना बनानी पड़े, ठीक है ना। तो I hope आपका इस, आपको इसका लॉजिक भी समझ आ गया, पेपर में क्या प्रेजेंटेशन करनी है वो भी समझ आ गया। हाँ जी, सभी को समझ आ गया। यहां पे कोई डाउट, कोई दिक्कत इस चैप्टर में, किसी भी कॉन्सेप्ट में इस चैप्टर से रिलेटेड, ये क्वेश्चंस मार्क कर लिए आप सबने, तो एक बारी मेरे को कंफर्म कर दो सो that मैं नेक्स्ट चैप्टर पे फिर आगे बढ़ूं। अगला चैप्टर हमें स्टार्ट करना है cost of capital and capital structure theories. आप बताइए एक बारी सभी, ललित ने तो बता दिया, नो डाउट सर, सभी बताएंगे एक बारी फिर मैं आगे बढ़ूंगा। विवेक कह रहा है yes sir, all clear. Mahima no, मतलब डाउट है या डाउट नहीं है उसके लिए नो लिखा है। बाकी नालायक, ये कुछ नालायक आंसर दे रहे हैं, बाकी सो तो नहीं गए। चलिए cost of capital and capital structure theories पे। अच्छा, अब यहां पे जो ये चैप्टर मैं आपको पढ़ा रहा हूं, रिवाइज करवा रहा हूं, नवंबर 20 वालों को दिक्कत नहीं है, मतलब जो नवंबर 20 वाले ही स्टूडेंट्स थे, स्पेसिफिकली जो पुराने स्टूडेंट्स हैं मई 20 वाले जो स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अब नवंबर 20 में पेपर देने हैं, आशना, रौनक, प्रिया, प्रगति, निखिल, निकुंज, सॉरी अगर किसी का, श्वेता, वरुण, निशांत, ये नालायकों ध्यान से सुनना, कहीं जगहों पर, एक दो जगहों पर कुछ स्पेसिफिक चेंजेस हैं, ठीक है। ऑल्दो मैं बार बार वहां पे बोल भी दूंगा, मई 20 वाले स्पेसिफिक ध्यान रखें यहां पे, ठीक है ना, लेकिन मैंने पहले बता दिया इस चैप्टर में एक दो जगहों पर स्पेसिफिक चेंजेस हैं। नवंबर 20 वाले जो फ्रेश स्टूडेंट्स थे उनके लिए दिक्कत नहीं है, उन्होंने करा ही वो नया वाला है। चलिए सुनेंगे अब। तो Cost of Capital पहले समराइज करते हैं, चैप्टर में कॉन्सेप्ट क्या क्या थे, उसके बाद एक एक कॉन्सेप्ट को पिक करेंगे। अच्छा, इसके क्वेश्चंस फिर शायद मैं आज ना पिक कर पाऊं, आज कॉन्सेप्ट समझ लेंगे, नेक्स्ट क्लास में इसके क्वेश्चंस पिक कर लूंगा, ठीक है ना। अच्छा, तो Cost of Capital में सबसे पहले तो अगर इसके बेसिक कॉन्सेप्ट से हम स्टार्ट करें, जो मैंने क्लास में भी आपको एक चीज बताई थी कि एक कंपनी है वो अलग अलग सोर्सेज से पैसा इकट्ठा कर सकती है। ये रेफरेंस वैसे मैंने कई बार दिया आपको। इक्विटी से पैसा आ सकता है, प्रेफरेंस से पैसा आ सकता है, डेट से पैसा आ सकता है। ये सारा पैसा इक्विटी से कुछ पैसा इकट्ठा किया, प्रेफरेंस से पैसा इकट्ठा किया, डेट से पैसा इकट्ठा किया, मान लो कंपनी के पास सौ करोड़ रुपए इकट्ठा हो गया।
उसके बाद कंपनी इसी पैसे को इन्वेस्ट करती है। कहां इन्वेस्ट करती है? अपने एसेट्स में, प्लांट, बिल्डिंग, मशीनरी, इक्विपमेंट्स वगैरह ये सब चीजें, और अकॉर्डिंगली उन एसेट्स से प्रोडक्शन करती है या सर्विसेज रेंडर कर पाती है और अकॉर्डिंगली रेवेन्यू कमाती है। ये मैंने इस तरीके की फॉर्म में और कुछ नहीं, ये कंपनी की बैलेंस शीट रखी है। ये पैसा हम जहां इन्वेस्ट कर रहे हैं सही तरीके से इन्वेस्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इस बात का डिसीजन, ये चीज एनालाइज करना आपका जो इन्वेस्टमेंट डिसीजंस का चैप्टर था, that is capital budgeting, वहां पे हमने समझा था। और ये जो पैसा मैंने रेज किया है ये सही रेट पर रेज किया है या नहीं, पहली बात सही कॉस्ट पर एज इन सही रेट पर रेज किया है या नहीं, पहला सवाल। और दूसरा सही प्रोपोर्शन में रेज किया है या नहीं। सही प्रोपोर्शन का मतलब टोटल पैसा तो 100 करोड़ रेज कर लिया, इक्विटी से रेज कर लिया मान लो 70 करोड़, प्रेफरेंस से रेज कर लिया 20 करोड़, डेट से रेज कर लिया 10 करोड़, क्या ये प्रोपोर्शन सही थी? इक्विटी से 70 करोड़ रेज करने का मतलब आपने अपनी ऑनरशिप डाइल्यूट करी होगी, और डेट से 10 करोड़ रुपए रेज करने का मतलब आपने 10 करोड़ रुपए पे fixed liability that is interest वो आपने अक्रू करा, क्या ये प्रोपोर्शन सही है? ये दो सवाल। तो इधर के ये सवाल हमारे cost of capital and capital structure theories के थे और उधर का investment decisions that is capital budgeting chapter के थे। तो हम इधर की बात अभी कर रहे हैं। इस रेफरेंस से इन सब के देखो, डेट से रेज किया होगा, डेट का कुछ कूपन रेट होता है 10% मान लो, प्रेफरेंस से रेज किया होगा और मान लो प्रेफरेंस का coupon rate already defined coupon rate मान लो 12%, इक्विटी का कूपन रेट होता नहीं है, लिखा नहीं होता लेकिन हिडन तरीके से होता तो है, जिसके हमने फॉर्मुलेस करे हुए हैं। इन सभी रेट्स को अगर मैं कंबाइंड कर दूं तो वो मेरी पूरी की पूरी 100 करोड़ रुपए की कॉस्ट आ जाएगी कि 100 करोड़ रुपए पूरा इन तीनों सोर्सेज से रेज करने पर टोटल कितना खर्चा आया है। पहली बात उसको क्या बोला जाएगा, उसको या तो Cost of Capital बोल सकते हैं या उसको ओवरऑल Cost of Capital बोल सकते हैं। क्वेश्चन आपको उसको weighted average cost of capital भी बोल सकता है, क्वेश्चन उसको आपको मार्जिनल Cost of Capital भी बोल सकता है, ऑल्दो रिवाइज ही करवानी है। और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है बिल्कुल सही तुषार केओ से, ठीक है ना, where K stands for cost, O stands for overall cost of capital, ठीक है ना। अब तो यहां पे ओवरऑल Cost of Capital निकालने के लिए आपको इंडिविजुअल रेट्स चाहिए होते हैं। अब यहां से मैं कॉन्सेप्ट शुरू कर रहा हूं। आपके पास पहला कॉन्सेप्ट इस चैप्टर में आया था केडी, केपी और केई निकालना, क्योंकि ये जो इंडिविजुअल रेट्स होते हैं इक्विटी प्रेफरेंस डेट के, यही बायस्ड होते हैं, तो पहले हमने ये निकालना सीखा था। जब ये निकालना आ जाएगा तो दूसरा कॉन्सेप्ट आपके पास इस चैप्टर में आया था weighted average cost of capital निकालना, जिसमें आपने दो चीजें करी थी, बुक वैल्यू वेट लगा के या मार्केट वैल्यू वेट लगा के, ठीक है ना। उसके बाद तीसरा कॉन्सेप्ट हमारे पास इस चैप्टर में आया था इंडिफरेंस पॉइंट, ठीक है ना। अभी मैं कॉन्सेप्ट समराइज कर रहा हूं एक तरह से कि किया क्या क्या है इसमें, ताकि एक बार पता चल जाए हां हमें रिवाइज क्या क्या करना है। ये कॉन्सेप्ट हमने कुछ यहां पे करे थे। उसके बाद Capital Structure थ्योरीज वाला पार्ट आया था आपके पास, एक मिनट, मैंने यहां पे कोई कॉन्सेप्ट मिस आउट तो नहीं कर दिया? हो गया, ठीक है, यही किया था। Capital Structure थ्योरीज वाला कॉन्सेप्ट आया था। Capital Structure थ्योरीज वाले कॉन्सेप्ट में क्या क्या किया था हमने? Net operating income approach, net income approach, traditional approach और एमएम अप्रोच। और सिर्फ बेसिक समझने के लिए हमने यहां पे लास्ट में आर्बिट्राज का एक क्वेश्चन के थ्रू, एग्जांपल के थ्रू कॉन्सेप्ट समझ लिया था। ये हमने Capital Structure थ्योरीज वाले पार्ट में किया था। ये सारा हमें रिवाइज करना है। अब मैं शुरू कर रहा हूं केडी केपी केई से, ठीक है ना। देखो जी, सबसे पहले अगर केडी की बात करें, रिडीमेबल डेट हो सकता है, इररिडीमेबल डेट हो सकता है। रिडीमेबल डेट का अगर फॉर्मूले की बात करें, मैं फॉर्मूला पुट कर रहा हूं, अगर किसी भी बच्चे को इसका लॉजिक ध्यान नहीं होगा तो प्लीज मेरे को बता देना, मैं लॉजिक दोबारा एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा फटाफट। वैसे लॉजिक अगर याद है तो बहुत बढ़िया बात है। हाँ, वो तो फाइनेंशियल ब्रेक इवन तो इंडिफरेंस में ही कवर्ड अप कर दूंगा वो, ठीक है, मैं लिख देता हूं, ठीक है, बच्चा बोल रहा है लिख देता हूं अलग से, financial break even point. Redeemable का फॉर्मूला आपने केडी में क्या किया था? Interest one minus tax plus redemption value minus net proceeds divided by number of years, overall divided by redemption value plus net proceeds divided by two. ये जो आपने डिनोमिनेटर में लिखा है redemption value plus net proceeds divided by two, इसको क्या बोलते हैं? एवरेज लायबिलिटी। और इसी तरीके से इररिडीमेबल डेट अगर है, इररिडीमेबल डेट का फॉर्मूला हमने बनाया था, बस रिडम्पशन वाला पॉइंट हट जाएगा, interest one minus tax divided by net proceeds, ठीक है ना। क्योंकि आपके पास अब रिडम्पशन नहीं है तो ये वाला पॉइंट हट गया, रिडम्पशन नहीं है इधर से भी ये हट गया, सिर्फ नेट प्रोसीड्स आपके पास बच गया। ये आपका सिंपल सा फॉर्मूला है, ठीक है ना। अच्छा, अब यहां पर नेट प्रोसीड्स निकालते हुए दो तीन चीजों का ध्यान रखिएगा। पहली चीज, नेट प्रोसीड्स किस तरीके से, मान लो अब मैं डिफरेंट डिफरेंट केसेस फॉर्म कर रहा हूं, आपको दिया हुआ है ऑलरेडी Capital Structure में जो डेट इशूड है, ऑलरेडी Capital Structure में जो डेट इशूड है वो सौ रुपए के हिसाब से इशूड है, और इसी डेट की मान लो आपको आज मार्केट वैल्यू एक सौ पांच रुपए दे दी जाए, ठीक है ना, और आपको फ्लोटेशन कॉस्ट अमाउंट में नहीं परसेंटेज में दे दी, मान लो फाइव परसेंट। अब नेट प्रोसीड का मतलब क्या होता है? कंपनी के पास नेट पैसा पहुंचा कितना है। फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करनी होगी नेट प्रोसीड्स निकालने के लिए। मैं स्पेसिफिकली अभी फ्लोटेशन कॉस्ट के बारे में बात कर रहा हूं। अब यहां पे चाहे आप मार्केट वैल्यू को कंसीडर करके केडी निकाल रहे हो, चाहे आप book value that is existing capital को कंसीडर करके केडी निकाल रहे हो, आप चाहे, दोबारा रिपीट करता हूं, चाहे मार्केट वैल्यू एक सौ पांच चाहे बुक वैल्यू हंड्रेड को कंसीडर करके आप केडी निकाल रहे हो, फ्लोटेशन कॉस्ट की परसेंटेज पहली बात हमेशा फेस वैल्यू पे लगाना, ठीक है, कोई भी परसेंटेज हो वो हमेशा फेस वैल्यू पे लगेगी। तो फेस वैल्यू वही बुक वैल्यू 100, तो एक तरह से 100 का 5% दैट इज 5। तो आपकी नेट प्रोसीड्स, अगर आप इसको इसके बुक वैल्यू को बेस लेके केडी निकाल रहे हो तो नेट प्रोसीड्स 100 माइनस 5 95, और अगर आप मार्केट वैल्यू को बेस लेके नेट प्रोसीड्स निकाल रहे हो तो 105 माइनस 500। आपके मन में आएगा सर मार्केट वैल्यू को बेस लेके निकालना है फिर केडी या बुक वैल्यू को। यह बात मैं आपको अभी नहीं बता रहा हूं, यह बात मैं आपको weighted average cost of capital जब बताऊंगा, बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू उसके साथ बताऊंगा, ठीक है ना, कि आपको केडी कैसे निकालना है बुक वैल्यू पे या मार्केट वैल्यू पे। एक बात मैं साथ के साथ इससे रिलेटेड कर लेता हूं ताकि मन में कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। बिल्कुल सही तुषार, यहां पर अगर क्वेश्चन ने आपको इस तरीके से बोला है calculate weighted average cost of capital for existing capital, अब आप weighted average cost of capital निकालने के लिए आपको केडी निकालनी पड़ रही है, और आपको जो weighted average cost of capital निकालनी है वो एग्जिस्टिंग कैपिटल के लिए निकालनी है, मतलब जो ऑलरेडी इशू कर रखी है, जो कैपिटल ऑलरेडी इशू कर रखी है, मतलब वो आपकी बैलेंस शीट के Capital Structure में रिप्रेजेंट हो रही है। और अगर आपको weighted average capital, weighted average cost of capital ऐसी कैपिटल के लिए निकालनी है जो ऑलरेडी इशूड है, तो सर केडी भी उसी कैपिटल के लिए निकालोगे। मतलब आपको क्वेश्चन इनडायरेक्टली चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा है कि केडी के लिए book value that is 100 consider कर लेना। यहीं पे अगर आपको क्वेश्चन दो तरीकों की बातें बोले, या तो क्वेश्चन बोले calculate weighted average cost of capital for new capital to be issued, या तो इस तरीके की बात लिख दी, या लिख दिया calculate weighted average cost of capital, sorry, या लिख दिया calculate marginal cost of capital. मैंने आपको बोला था ना मार्जिनल Cost of Capital की एक एक्स्ट्रा बात मैं करूंगा, वो यहां पे कर रहा हूं। मतलब आपको बोल दिया weighted average cost of capital for new capital to be issued या मार्जिनल Cost of Capital बोल दिया, तो पहले तो सीधा क्रक्स, इन दोनों सर्कमस्टांसेस में आप जब केडी निकालेंगे तो मार्केट वैल्यू को कंसीडर करके निकालेंगे, मार्केट वैल्यू के बेसिस पे आपका फॉर्मूला लगेगा, ठीक है ना। क्यों? देखो पहली बात, new capital to be issued में तो क्वेश्चन ने स्पेसिफिक बोल दिया कि मेरे को एग्जिस्टिंग जो Capital Structure में रिप्रेजेंट हो रही है उसके लिए नहीं चाहिए, मार्केट में जो नई कैपिटल आज इशू करता हूं उसके लिए कॉस्ट चाहिए। मार्केट में अगर नई कैपिटल इशू करता हूं, मार्केट में आज जाके नया डेट अगर रेज करता हूं तो 105 के हिसाब से रेज होगा <clears throat> तो उसके हिसाब से मेरी नेट प्रोसीड्स बनेगी, तो ऑब्वियसली इसके हिसाब से केडी निकलेगी। तो sir marginal cost of capital में भी ऐसा करना है। अब मार्जिनल Cost of Capital में निकालना weighted average cost of capital ही होता है, लेकिन मार्जिनल Cost of Capital है, मार्जिनल Cost of Capital आपने फाउंडेशन में मार्जिनल कॉस्ट, मार्जिनल रेवेन्यू सब पढ़ रखा है। क्या मतलब होता है इसका?
कि एडिशनल यूनिट्स को बनाने के लिए कितनी एडिशनल कॉस्ट, यही बोलते हो आप मार्जिनल कॉस्ट। तो यहां पे मार्जिनल Cost of Capital का मतलब क्या होगा? एडिशनल कैपिटल जो एग्जिस्टिंग रेज कर रखी है उसके over and above additional capital raise करने के लिए कितनी कॉस्ट, तो निकालनी weighted average cost of capital ही है, लेकिन न्यू कैपिटल के लिए, तो इसलिए आपको मार्केट वैल्यू के बेसिस पे कंसिडर करना होगा। मेरे को बताइए यहां तक की बात, केडी की पूरी बात सभी को क्लियर हो गई? फिर मैं आगे बढ़ूंगा। रिवाइज हो रहे हैं सबके सारे कॉन्सेप्ट्स, यहां तक कोई डाउट फटाफट से बताइए, बोलो ना लायकों। तुषार ने नॉप लिखा है, मैं इसको समझ रहा हूं कि कोई डाउट नहीं है, शायद यही मतलब है। चलिए फिर मैं आगे बढ़ता हूं अब। तो ये सर हो गया आपका केडी का कॉन्सेप्ट। ऑल्दो जो आपका RTP में क्वेश्चन है केडी से रिलेटेड, अब खुद से करने मत बैठ जाना, कंफ्यूज हो जाओगे, मैं करवाऊंगा उस क्वेश्चन को, थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है वो। आशना का डाउट आया, सर अगर हमें इशू नहीं करना होता न्यू तो why do we subtract flotation cost at all? अच्छा ठीक है, जेन्युइन डाउट है। आशना का क्वेश्चन आया है, सर फ्लोटेशन कॉस्ट 5% दी हुई है, फ्लोटेशन कॉस्ट 5% दी हुई है, अगर हमें मान लो क्वेश्चन कहता है, ये जो आपने पहले वाला बोला था कि calculate weighted average cost of capital for existing capital, मतलब आपको एग्जिस्टिंग कैपिटल जो बुक वैल्यू में ऑलरेडी कैपिटल इशू कर रखी है जो कि 100 रुपए के हिसाब से था, अगर उसकी कॉस्ट निकालनी है और उसके लिए अगर केडी निकालना है तो सर उसमें से तो फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जब आप आज नया डेट रेज ही नहीं कर रहे तो आज फ्लोटेशन कॉस्ट इंकर ही कहां हो रही होगी। फ्लोटेशन कॉस्ट अगर आज इंकर नहीं हो रही तो माइनस क्यों कर रहे हो? ये तो है क्वेरी। आंसर सुनिए, आंसर सर ये है, यहां पे सिर्फ एक बात की हिडन प्रिजम्पशन लगी हो, अजम्पशन नहीं, मतलब आपको अलग से नोट में रेफर करने की जरूरत नहीं है, एक प्रिजम्पशन लगी होती है क्या, सिर्फ ये कि जब मैंने ये वाला एग्जिस्टिंग डेट, कभी ना कभी तो ये भी रेज किया होगा, जब मैंने ये एग्जिस्टिंग डेट रेज किया होगा उस टाइम पर भी मेरी फ्लोटेशन कॉस्ट 5% ही इंकर हुई होगी, जब तक क्वेश्चन कुछ स्पेसिफिकली ना बोल दे। तो एक तरह से अगर मैं एग्जिस्टिंग कैपिटल की कॉस्ट निकाल रहा हूं तो जब इशू हुई होगी अगर तब भी इतनी फ्लोटेशन कॉस्ट इंकर हुई होगी, ये प्रिजम्पशन के साथ हम काम कर रहे हैं इसलिए माइनस करेंगे। हां, फॉर एग्जांपल आपका क्वेश्चन इतना स्पेसिफिक आ गया, क्वेश्चन ने बोला कि भाई जो एग्जिस्टिंग कैपिटल में डेट शो हो रहा है ना उस पर कभी कोई फ्लोटेशन कॉस्ट इंकर नहीं हुई थी, और जो नया डेट आज मार्केट में जाके रेज करोगे ना उस पर फ्लोटेशन कॉस्ट इंकर होगी, तो बिल्कुल ट्रीटमेंट नई कैपिटल के लिए अगर केडी निकालोगे तो होगा, एग्जिस्टिंग कैपिटल के लिए केडी करोगे ऐसे क्वेश्चन में फिर फ्लोटेशन कॉस्ट का ट्रीटमेंट नहीं होगा बुक वैल्यू पे अगर आप केडी निकालते हो, अगर ये बात स्पेसिफिकली लिख रखी है तो। आशना क्लियर हो गया? ठीक है जी, चलिए अब मैं चलता हूं केपी के कॉन्सेप्ट पर। केपी में भी वही चीज थी, रिडीमेबल। अच्छा, ये जो फॉर्मूला यहां पे बना हुआ है, ये इसके लॉजिक में तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है, या लर्न करने में दिक्कत, सर ये फॉर्मूला क्या बना दिया, क्या ही लिख दिया, ये याद है इतना सबको? यहां पे भी दो चीजें थी, एक रिडीमेबल और एक इररिडीमेबल। वही सेम फॉर्मूला। रिडीमेबल में हमने फॉर्मूला बना रखा था डिविडेंड, जैसे वहां पे इंटरेस्ट आता था यहां पे डिविडेंड प्लस नॉर्मली किसी क्वेश्चन में होता नहीं है और वैसे तो अब खत्म भी हो चुका है, तो स्टिल अगर कोई सीडीटी डीडीटी क्वेश्चन में दे रखा है, जैसे वहां पे टैक्स की डिडक्शन मिलती थी क्योंकि टैक्स की सेविंग होती थी, यहां पे एक्स्ट्रा टैक्स कंपनी को पे करना पड़ता है, तो इसलिए वो भी ऐड कर देंगे अगर दे रखा है, नहीं तो plus redemption value minus net proceeds, वही सेम चीज divided by number of years, overall divided by redemption value plus net proceeds divided by 2। ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा केपी का in the case of redeemable. और अगर इररिडीमेबल है तो सिंपल वही डिविडेंड रिडम्पशन वाला पॉइंट हट जाएगा, dividend divided by net proceeds, percentage में कन्वर्ट करने के लिए इंटू 100 तो हम करेंगे ही करेंगे, ठीक है ना। अच्छा, सेम चीज यहां पर भी, आ, वही सेम चीज जो मैंने फ्लोटेशन कॉस्ट की आपसे डेट के केस में डिस्कस करी है, सेम ट्रीटमेंट प्रेफरेंस के केस में भी होगा कि आपको अगर प्रेफरेंस मान लो एग्जिस्टिंग कैपिटल में दे दिया जाए 100 रुपए और मार्केट में आज नया प्रेफरेंस रेज करने जाओ तो 110 रुपए का आएगा, और क्वेश्चन आपको बोल दे फ्लोटेशन कॉस्ट 2% है। पहली बात फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करनी है नेट प्रोसीड्स में से, कौन सी नेट प्रोसीड कंसीडर करेंगे, मार्केट वैल्यू बुक वैल्यू वाली, वो वाली बात अलग है, लेकिन फ्लोटेशन कॉस्ट की कंप्यूटेशन फेस वैल्यू पे होगी, दैट इज 100 पे 2%, 2 रुपए। अब अगर क्वेश्चन ने अगेन वही चीज calculate weighted average cost of capital for the existing capital लिखा है, तो आप एग्जिस्टिंग मतलब बुक वैल्यू के बेसिस पे केपी निकालेंगे और 100 माइनस 2 करके ये 98 आपके पास नेट प्रोसीड्स बन जाएंगी, ठीक है ना। अगर क्वेश्चन ने लिखा है calculate weighted average cost of capital for the new capital to be issued, या लिखा है calculate marginal cost of capital, तो एडिशनल कैपिटल के लिए बात करनी है, मतलब आपको मार्केट वैल्यू कंसीडर करके केपी निकालना है, और मार्केट वैल्यू कंसीडर करके जब केपी निकालेंगे 110 माइनस 2 108 आपके पास नेट प्रोसीड्स आएंगी, ठीक है ना। अच्छा, इसी तरीके से चाहे डेट की बात कर लूं चाहे प्रेफरेंस की बात कर लूं, जो डिविडेंड वगैरह की भी परसेंटेज है या इंटरेस्ट की भी जो परसेंटेज है वो हमेशा फेस वैल्यू पे लगेगी, भले ही मार्केट में कितने मर्जी का आप इशू कर रहे हो। आई होप आपको यहां पे ये बात समझ आ गई। अब एक एडिशनल बात और डिस्कस कर रहा हूं, जैसे एक क्वेश्चन था, उस क्वेश्चन के रेफरेंस से मैं बात कर लेता हूं, केडी के रेफरेंस में बात कर रहा हूं, यह बात आपके पास केपी के रेफरेंस में भी आ सकती है। क्या बात सर?
ठीक है, कंपनी ने आज 11% या कंपनी ने आज 12% डिबेंचर इशू करे, हमारी कंपनी ने 12% के कूपन रेट पे डिबेंचर इशू करे, ठीक है ना, टू बी रिडीमेबल एट कुछ भी वैल्यू दे दी, to be redeemable at par या 10% डिस्काउंट प्रीमियम व्हाटएवर जो भी है। मार्केट में actual rate for similar risk class of debentures is example के लिए 16%। अगर आपके पास आ जाए इस तरीके की बात और क्वेश्चन में यह भी बोल दे कि वैसे फेस वैल्यू मान लो 100 रुपए है, आपको यह बात पढ़ते ही एक बात आपके मन में आ जानी चाहिए कि नेट प्रोसीड्स जो होंगी वो 100 रुपए नहीं है। मतलब हमारी कंपनी ने डिबेंचर्स पार पे तो इश्यू नहीं करे होंगे, रिडम्पशन जिस पे मर्जी दे रखी हो। फॉर द सिंपल रीजन, आप एक बात समझने की कोशिश करिए, मेरी कंपनी को उधार चाहिए और मैं मार्केट में लोगों को जाके कह रहा हूं उधार दे दो, 12% का ब्याज दूंगा। लोग कहेंगे यार तुम्हारी कंपनी को उधार क्यों दें, मार्केट में तुम्हारी कंपनी के अलावा जो बाकी कंपनीज हैं, अगर उन बाकी कंपनीज में से किसी भी कंपनी को उधार में अगर पैसा देते हैं, डिबेंचर्स इशू होती हैं, और उन कंपनीज को अगर पैसा देते हैं, वो कंपनी 16% का इंटरेस्ट दे रही है, आप 12% का इंटरेस्ट दे रहे हो। तो अगर हमारी कंपनी इंटरेस्ट कम दे रही है तो लोग या तो हमारी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करेंगे नहीं, या फिर लोग हमारी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो पैसा भी फिर कम देंगे, ठीक है ना। तो मेरे कहने का मतलब है मार्केट में अगर 16% का इंटरेस्ट मिल रहा है और मार्केट में अगर 100 रुपए की वैल्यू के हिसाब से डिबेंचर इशू हो रहा है तो 1% के इंटरेस्ट पे 100 डिवाइडेड बाय 16%, हमारी कंपनी जब 12% का इंटरेस्ट देगी तो 100 divided by 16% multiply by 12% equals to 75। मतलब हमारी कंपनी 75 का डिबेंचर इशू करेगी, जिस डिबेंचर की फेस वैल्यू 100 थी वो 75 में, और इस डिबेंचर की रिडम्पशन मान लो मैं यहां पे पार पे भी लिख दूं, एक तरह से इशू के टाइम पर लोग मेरी कंपनी को 75 रुपी देंगे पर डिबेंचर, रिडम्पशन के टाइम पर मेरी कंपनी को 100 रुपया पार वैल्यू लौटानी पड़ेगी, 25 रुपए एक तरह से उस टाइम पे कवर्ड अप हो जाएंगे। जो मैं मार्केट के 16% से अपनी कंपनी का 4% का ब्याज कम दे रहा हूं ना, वो इंटरेस्ट लॉस जो इन्वेस्टर है वो रिडम्पशन के टाइम पर एक्स्ट्रा पेमेंट लेकर रिकवर कर लेंगे। आई होप आपको ये वाला कॉन्सेप्ट भी समझ आ गया और ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पर मान लो इसके साथ मैं आगे और ऐड कर दूं फ्लोटेशन कॉस्ट, इज मान लो 2%। पहले तो आपने ये निकाल लिया कि 12% के हिसाब से पैसा कितना में निकलेगा, 75। ये एक तरह से आपने डिस्काउंट माइनस किया है कि डिस्काउंटेड डिबेंचर्स हैं। उसके बाद फ्लोटेशन कॉस्ट 2% फेस वैल्यू पे कैलकुलेट होगा, 100 का 2% 2, फिर यहां से फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस होगी 2 और आपके पास 73, ये आपकी नेट प्रोसीड्स बनेगी, ठीक है ना। सिमिलरली अगर इसी तरीके की बात प्रेफरेंस के लिए लिख रखी है, अच्छा आपके मन में आ सकता है सर इसका उल्टा भी हो सकता है कि हमारी कंपनी मान लो हम लिख दें 17% के डिबेंचर इशू कर रही है और मार्केट में इन डिबेंचर्स पे 10% का इंटरेस्ट मिलता है, बिल्कुल हो सकता है हमारी कंपनी, अब यहां पे केस भी उल्टा हो जाएगा फिर, मार्केट में अगर सेम रिस्क क्लास के डिबेंचर पे 10% का ब्याज मिल रहा है, हम अगर 17% का इंटरेस्ट ले रहे हैं, सॉरी हम अगर 17% का इंटरेस्ट दे रहे हैं तो हम पैसा भी ज्यादा ले रहे होंगे, मतलब प्रीमियम पर डिबेंचर इशू हो रहे होंगे फिर इस केस में, अकॉर्डिंगली आपको उसकी कंपटीशन करनी होगी, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इसका। इसके बाद आते हैं आप केई के कॉन्सेप्ट पे। पहले मेरे को यहां तक बता दो सभी को क्लियर है, ठीक है जी। रौनक तुषार सही आंसर दिया है, ठीक है दीक्षा। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं आप केई के कॉन्सेप्ट पर। देखो भाई, अब केई के कॉन्सेप्ट में आपने छह फॉर्मूलेज करे थे। पहला formula dividend price model. Dividend price model का फॉर्मूला आपने क्या किया था, DPS 1 divided by MPS 0 percentage में कन्वर्ट करने के लिए इंटू 100। अब यहां पर इस फॉर्मूले का पहले तो लॉजिक सिंपल सा ये था, आज आपकी कंपनी के एक शेयर में पैसा लगाता हूं तो एक साल बाद आप मेरे को बांटेंगे कितना। दूसरा फॉर्मूला अर्निंग प्राइस मॉडल, पहले बेसिक फॉर्मूले डिस्कस कर रहा हूं, फिर यहां पे फ्लोटेशन कॉस्ट की बात अलग से डिस्कस करूंगा, और अब यहां पे स्पेसिफिकली सुनेंगे मई 20 वाले पुराने स्टूडेंट्स। जब मैं इसमें केई में अब फ्लोटेशन कॉस्ट की बात करूंगा तो ध्यान दे लेना, क्योंकि वहां पे थोड़ा सा चेंज है आपके लिए। अच्छा, अर्निंग प्राइस मॉडल का formula EPS 1 divided by MPS 0, logic simple सा था। आज आपकी कंपनी के एक शेयर में पैसा लगाता हूं तो एक साल बाद आप मेरे को, एक साल बाद आप मेरे लिए कमाएंगे कितना। बेसिकली अगर यहां पे कभी भी फॉर्मूले आप भूल जाओ, पेपर में कंफ्यूज हो जाओ, ब्लैंक हो जाओ, कुछ भी हो जाओ, इतना याद रखना, कोई भी इन्वेस्टर एक कंपनी की तीन चीजों में इंटरेस्टेड होता है, ये मैंने आपको बताया हुआ है। ईपीएस मेरे लिए कमाओगे कितना, डीपीएस उस कमाई में से मेरे को बांटोगे कितना, एमपीएस मेरे शेयर का भाव मार्केट में बढ़वाओगे कितना, क्योंकि उसी के हिसाब से मैं कैपिटल गेन कमा सकता हूं महंगे में शेयर को बेचकर, ठीक है ना। अब आपके इन्हीं तीनों चीजों पे, तीन चीजों में इंटरेस्टेड होता है और दो चीजों से इनकम कमाता है, डीपीएस और एमपीएस। डीपीएस से एक तरह से कैपिटल गेन वाली इनकम और डीपीएस से डिविडेंड वाली इनकम। इन्हीं चीजों के बेसिस पे आपके फॉर्मूले बने हुए हैं। अर्निंग प्राइस मेरे लिए कमाओगे कितना उसकी परसेंटेज, डिविडेंड प्राइस मेरे लिए मेरे को बांटोगे कितना उसके अकॉर्डिंग। तीसरा फॉर्मूला इन्हीं की expansion, earning price plus growth model.
Formula DPS one divided by MPS zero multiply by hundred, इतने पार्ट को परसेंटेज में कन्वर्ट करने के बाद प्लस ग्रोथ, ठीक है ना। यहां पे बेसिकली फॉर्मूला सिंपल सा क्या कह रहा है, आज अगर, एक मिनट, सॉरी सॉरी, ईपीएस वाला है ये, ईपीएस वन। आज अगर आपकी कंपनी के एक शेयर में पैसा लगाया, पहली बात एक साल बाद मेरे लिए कमाओगे कितना, दूसरी बात मेरे पैसा लगाने पर आपकी कंपनी को जो ग्रोथ मिलेगी उस ग्रोथ में भी मेरे को हिस्सा चाहिए, तो वो भी ऐड कर दो। अब यहां पर इसी फॉर्मूले को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, EPS zero one plus growth divided by MPS zero, इतने पार्ट को परसेंटेज में कन्वर्ट और अलग से ग्रोथ की होती परसेंटेज है वो, ऐसे भी लिख सकता हूं। अल्टीमेटली न्यूमरेटर को मैंने ईपीएस जीरो लिख के उसको ईपीएस वन में ही कन्वर्ट किया। ये बात मैंने स्पेसिफिकली इसलिए करी है क्योंकि एक दो क्वेश्चन में ना मिसप्रिंट था। क्या मिसप्रिंट था? आपको ऑलरेडी लिखा हुआ था, अब कैसे पता चलेगा ये अर्निंग्स आज की दे रखी है या आने वाले टाइम की दे रखी है, डिविडेंड जो दे रखा है वो आज का दे रखा है या आने वाले टाइम का दे रखा है। देखो जी, अगर ऐसा लिख रखा है the present earnings, the last dividend declared, ऐसी बातें अगर लिख रखी है तो पुराने डिविडेंड की बात हो रही है, एग्जिस्टिंग डिविडेंड की बात हो रही है, एग्जिस्टिंग अर्निंग्स की बात हो रही है। लिखा हुआ है the company expects to pay इतना dividend, the company expects to earn इतनी इनकम, मतलब आने वाले टाइम की बात हो रही है, ठीक है ना। अब जैसे एक स्पेसिफिक क्वेश्चन में स्पेसिफिकली लिखा हुआ था the company expects to pay dividend of rupee, example के लिए एट, एक्सपेक्ट्स टू पे लिखा हुआ है मतलब ये डीपीएस वन है। अगर ये डीपीएस वन है या अगर ये ईपीएस वन है तो इसको एट वन प्लस ग्रोथ, दोबारा से ग्रोथ से बढ़ाने की कोई जरूरत नहीं है इसको। उस क्वेश्चन में मिसप्रिंट था, पता नहीं मेरी बुक में था, पता नहीं स्टडी मैट में था, मेरे को ये याद नहीं है, लेकिन एक क्वेश्चन में ऐसा था कि ऑलरेडी एक्सपेक्टेड डिविडेंड दे रखा था और फिर भी उसको ग्रोथ से बढ़ा रखा था। मत बढ़ा देना, ये कॉन्सेप्ट नहीं है, वो मिसप्रिंट था, ठीक है ना। आपको डीपीएस वन या ईपीएस वन चाहिए होता है, पिछला दिया होगा तो उसको ग्रोथ से बढ़ाना है। एनीवे मैं आगे बढ़ता हूं कॉन्सेप्ट पे। फोर्थ फॉर्मूला था फिर आपके पास dividend price plus growth model formula, DPS one divided by MPS zero, वही उतना ही फॉर्मूला है प्लस ग्रोथ। और सेम लॉजिक, आज अगर आपकी कंपनी के एक शेयर में पैसा लगाता हूं तो एक साल बाद आप मेरे को बांटेंगे कितना, प्लस मेरे पैसों की वजह से जो आपकी कंपनी ग्रोथ करेगी उस ग्रोथ में भी मेरे को हिस्सा चाहिए। फिर फिफ्थ फॉर्मूला आपके पास बना था रियलाइज्ड यील्ड अप्रोच। एक तरह से पहले चार फॉर्मूलेज तो ये थे कि किन किन चीजों में एक इक्विटी होल्डर इंटरेस्टेड होता है। रियलाइज्ड यील्ड अप्रोच का फॉर्मूला बेस्ड है किन चीजों से इनकम कमा सकता है। या तो मैं एक साल बाद आपकी कंपनी से डिविडेंड कमाऊंगा, that is DPS one plus MPS one minus MPS zero divided by MPS zero. एक तरह से ये फॉर्मूला डिनोट क्या कर रहा है, आज अगर आपकी एक कंपनी के शेयर में पैसा, आज आपकी कंपनी के एक शेयर में अगर पैसा लगाता हूं तो एक साल बाद कमाऊंगा कितना, एक तो डिविडेंड इनकम एक साल बाद, दूसरी बात आज शेयर खरीदा होगा एक साल बाद बेचूंगा, ये कैपिटल गेन कमाऊंगा। तो ये टोटल इनकम आपकी कंपनी से कमा सकता हूं इतना पैसा लगा के उस बात की परसेंटेज, ठीक है ना। लास्ट फॉर्मूला यहां पे हमने किया था CAPM, capital asset pricing model. Formula था RF plus beta RM minus RF. पहली बात RF risk free rate, question में दिया हो government of India securities, treasury bills, government of India bonds, FD का रेट, कुछ भी ऐसा दे रखा हो, सरकारी किसी भी सिक्योरिटी का रेट दे रखा हो, रिस्क फ्री रेट है। RM market rate of return. अच्छा क्वेश्चन में ऐसे ना लिख रखा हो market rate of return, question में लिख रखा हो निफ्टी में इतना कमाया या सेंसेक्स में इतना कमाया, पूरा निफ्टी, पूरा सेंसेक्स, पूरी मार्केट को डिनोट कर रहा है, ठीक है ना। आपको ये टर्म्स लिखे हो Nifty, Sensex, BSE, NSE, small cap, mid cap, कुछ भी इस तरीके की बातें लिख रखी हो, ये इंडिविजुअली एक कंपनी की बात नहीं हो रही होती, यहां पे पूरी मार्केट के आ, आ, मार्केट के इंडेक्स की बात हो रही होती है, पूरे मार्केट के स्टेटिस्टिकल डेटा की बात हो रही होती है, तो ये एक तरह से मार्केट रिटर्न को डिनोट कर रहा होता है, ठीक है ना। तो ये आपका आरएम बन जाएगा। अच्छा बीटा क्या होता है? रिस्क फैक्टर ऑफ सिक्योरिटी और कंपनी। कहने का मतलब मान लो आपके पास क्वेश्चन आया और क्वेश्चन में आपको दो बीटा दे दिए, एक दे दिया बीटा ऑफ इंडस्ट्री, एक दे दिया बीटा ऑफ कंपनी। अब आपको कौन सा बीटा कंसीडर करना होगा? आप लॉजिक से चलिए, इस पूरे फॉर्मूले का लॉजिक क्या था? एक इन्वेस्टर को कह रहा हूं जिसका पैसा एफडी में इन्वेस्टेड है, बैंक की सिक्योरिटी में इन्वेस्टेड है, उसको कह रहा हूं मेरी कंपनी के शेयर में पैसा लगा दे। अब ऐसा इन्वेस्टर ऐसे सिनारियो में मेरे को क्या बोलेगा? इन्वेस्टर कहेगा देखो जी हमारा पैसा बैंक की एफडी में लगा हुआ है, जितना एफडी से इंटरेस्ट मिलता है उतना तो आप दो ही दो। मैंने कहा जी ठीक है, आरएफ तो तुमको दूंगा ही दूंगा जितना तुम्हारा को तुम्हारे को बैंक की सिक्योरिटी देती है। फिर उन्होंने कहा अगर बैंक में एफडी तुड़वाकर स्टॉक मार्केट में आके पैसा लगाना ही है तो आपकी कंपनी में क्यों लगाऊं, मार्केट की बाकी कंपनीज में लगा लेता हूं। तो मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको आरएफ तो दूंगा ही दूंगा, उसके ओवर एंड अबव मार्केट की बाकी जितनी कंपनीज रिटर्न दे रही है मैं उसको वो डिफरेंशियल भी आपको दे दूंगा, that is RM minus RF. फिर इन्वेस्टर कहता है मार्केट की बाकी कंपनीज में अगर पैसा लगाता हूं तो रिस्क कम है, आपकी कंपनी एग्जांपल आपकी कंपनी में अगर पैसा लगाता हूं तो आपकी कंपनी में पैसा लगाने पर रिस्क ज्यादा उठाना पड़ेगा, तो जो आपकी कंपनी में पैसा लगाने पर ज्यादा रिस्क उठाना पड़ेगा उस ज्यादा रिस्क के रिस्पेक्ट में मेरे को रिस्क प्रीमियम चाहिए। तो मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, मेरी कंपनी के बीटा से मल्टीप्लाई कर दो। किसकी कंपनी किसके बीटा से मल्टीप्लाई होगा? जिस कंपनी में इन्वेस्टमेंट हो रही है। ये बात मैंने आपको इसलिए बताई ताकि इसमें आपको कभी कोई कंफ्यूजन ना हो। बीटा ऑफ कंपनी कंसिडर किया जाता है, ठीक है ना। अच्छा मान लो यहां पे और डिटेल में अगर बात करें, क्योंकि ये क्वेश्चन में था ये चीज, पूरा क्वेश्चन एक कंपनी के डेटा, कंपनी के बारे में फ्रेम किया हुआ है। उस कंपनी में भी एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है। अब एक कंपनी के तो बड़े सारे प्रोजेक्ट हो सकते हैं, इस पर्टिकुलर कंपनी का एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है और अब आपको दो बीटा दे रखे हैं, beta of company, beta of project, और आपको इस प्रोजेक्ट पे काम करना है। इस प्रोजेक्ट की weighted average cost of capital निकालने के लिए आपको केई निकालनी है, मतलब इस प्रोजेक्ट की केई निकालनी है। कौन सा बीटा कंसीडर करेंगे? क्या रट्टा मार लूं हमेशा बीटा ऑफ कंपनी? नहीं, एक तरह से यहां पे कॉन्सेप्ट क्या है, जिस चीज के लिए काम कर रहे हैं उसका बीटा कंसीडर करना है। कंपनी के लिए काम कर रहे हैं कंपनी का बीटा, सिक्योरिटी के लिए, प्रोजेक्ट के लिए काम कर रहे हैं पर्टिकुलर, तो उस प्रोजेक्ट का बीटा है, सिंपल एज दैट, ठीक है ना। अच्छा, यहां पे एक चीज और, ठीक है, बिल्कुल सही आशना, बिल्कुल सही श्वेता, बिल्कुल सही तुषार, ठीक है Nikunj. R M minus R F ये कहलाता है मार्केट रिस्क प्रीमियम, और अगर लिखा हो beta R M minus R F ये कहलाता है सिक्योरिटी रिस्क प्रीमियम। एक तरह से R M minus R F risk free के ओवर एंड अबव मार्केट के कंपैरिजन में कितना एक्स्ट्रा प्रीमियम देना पड़ रहा है, दैट इज कितना एक्स्ट्रा रिटर्न देना पड़ रहा है। मल्टीप्लाई बाय बीटा करते ही मेरी सिक्योरिटी में जो एक्स्ट्रा रिस्क था, अब उस रिस्क के भी रिस्पेक्ट में और कितना एडिशनल रिटर्न देना पड़ रहा है, दैट इज सिक्योरिटी का रिस्क प्रीमियम, ठीक है ना। तो इन दोनों नामों से यह भी बोला जा सकता है। अब जो चेंज वाली बात है बाकी सबको तो पता है, ध्यान देंगे स्पेसिफिकली मे 20 वाले बच्चे, flotation cost in the case of KE. देखो जी, हमने क्लास में लॉजिकली बात करी थी, अगर मैंने आपको क्लासेस में लॉजिक भी बताया था और पेपर में करना क्या है वो भी बताया था। लॉजिकली अगर मैं बात करूं सर, केई निकालते हुए फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस होनी नहीं चाहिए। For the simple reason, KE निकालने के लिए हमने एक बेसलाइन करी थी कंपनी के लिए। केई का मतलब क्या है? कॉस्ट ऑफ इक्विटी। लेकिन कंपनी के लिए इक्विटी की कॉस्ट कितनी होगी, यह बात किस बात पर डिपेंड करती है? Investors expectation. इसीलिए केई को बल्कि इन्वेस्टर्स एक्सपेक्टेशन भी बोला जाता है, केई को ही, ठीक है ना। तो कहने का मतलब है कंपनी से इन्वेस्टर जितना एक्सपेक्ट करता है कंपनी को उतना कमाना पड़ता है, इसलिए वो केई बनती है। अब एक बात बताओ, लॉजिक बता रहा हूं पहले तो, वो ट्रीटमेंट नहीं बनेगा। इन्वेस्टर की जेब से लाख रुपया निकला, यहां थी कंपनी, अब कंपनी डायरेक्टली इन्वेस्टर को अपने शेयर बेच नहीं पाई, तो बीच में इन्होंने ब्रोकर अपॉइंट कर लिया, दैट इज अंडरराइटर। कंपनी ने अपने शेयर्स अंडरराइटर को दिए, ब्रोकर को दिए, इस ब्रोकर ने वो शेयर्स इन्वेस्टर को दिए।
इन्वेस्टर ने शेयर्स दे दी, पैसा दे दिया ब्रोकर को और ब्रोकर इन रिटर्न ये पैसा रेमिट करेगा कंपनी को। लेकिन ब्रोकर कहता है मैं यहां पे अपनी कमीशन ले रहा हूं, मान लो दस परसेंट की, और ब्रोकर ने यहां पे कमीशन काट ली अपनी दस हजार की। कंपनी को पैसा कितना मिला? नब्बे हजार। कंपनी रिटर्न तो कमा पाएगी नब्बे हजार पे, लेकिन मेरा इन्वेस्टर रिटर्न एक्सपेक्ट कितने पे करेगा? एक लाख पे। तो जब इन्वेस्टर की एक्सपेक्टेशन के बेसिस पे केई बेस्ड है तो सर फ्लोटेशन कॉस्ट तो माइनस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मेरा इन्वेस्टर तो एक लाख रुपए पे रिटर्न एक्सपेक्ट करेगा, ठीक है। लेकिन अब आंसर सुन लो, यहां पे क्रक्स सुन लो, स्पेसिफिकली फिर से बोल रहा हूं, मई ट्वेंटी वाले नालायक, आपको केई नालायक केई निकालते हुए फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करनी है एमपीएस में से, as simple as that for your exam purposes, ठीक है ना। मतलब जब आप यहां पे डिविडेंड प्राइस मॉडल एग्जांपल के लिए आप लगा रहे हैं DPS one divided by MPS zero minus flotation cost आपको यहां पे करनी है। मान लो किसी शेयर की एमपीएस बीस रुपए है और मैं बोल दूं दो रुपए की उसकी फ्लोटेशन कॉस्ट है, तो माइनस करेंगे आप यहां पे और अट्ठारह रुपए नेट से डिवाइड करेंगे, ठीक है ना। आई होप सभी को बात यहां पे समझ आ गई। अच्छा, अब मैं एक बार यहां पे स्पेसिफिकली बात करूंगा कॉस्ट ऑफ रिटेन्ड अर्निंग्स की। बस इतना ही चेंज था। सभी नालायकों को क्लियर हुआ? पहले मेरे को यहां तक बताओ, फिर मैं आगे बढ़ूं। हाँ जी, सभी को क्लियर हो गया? चलिए फिर लास्ट आज के सेशन की एक लास्ट बात करूंगा cost of retained earnings, so that KD KP KE KR वगैरह जो भी कॉन्सेप्ट है ये खत्म हो जाए। नेक्स्ट क्लास में फिर अपना वेटेड एवरेज, नेक्स्ट सेशन में, कल के ही सेशन में वेटेड एवरेज से स्टार्ट करेंगे। तो कॉस्ट ऑफ रिटेन्ड अर्निंग्स सुन जाओ। हाँ जी, कॉस्ट ऑफ रिटेन्ड अर्निंग्स पहली बात रिप्रेजेंट किया जाता है केआर से। अगर क्वेश्चन में कुछ ना दे रखा हो तो KE is equal to KR, same जो आपने केई निकाल रखा है वो आपका केआर हो जाएगा, पहली चीज। दूसरी चीज, कई बारी कॉस्ट ऑफ रिटेन्ड अर्निंग्स के लिए एक सेपरेट डेटा दिया होता है, जैसे हमारी बुक के एक स्पेसिफिक क्वेश्चन में भी दिया हुआ था। मैं वैसा वैसा डेटा आपके सामने फ्रेम करता हूं। मान लो क्वेश्चन में डेटा दिया हुआ है कि अगर कंपनी पैसे को, मान लो earnings for equity share holders एक लाख रुपए बचे एग्जाम्पल के लिए। अब इस earnings for equity share holders में से डिसीजन लेना है कि पैसा डिविडेंड की तरह बांट दे शेयर होल्डर्स को या कंपनी अपने पास रिटेन कर ले।
शेयर होल्डर्स इस डिसीजन को लेने के टाइम पे कंपनी की मीटिंग में, एजीएम में या बोर्ड के सामने एक बात रखते हैं कि सर अगर ये पैसा हम अपने आप को बांटते हैं, मतलब अगर ये पैसा हम अपने आप को एज अ डिविडेंड बांट लें, तो वो जो डिविडेंड का पैसा शेयर होल्डर के पास जाएगा, शेयर होल्डर उस पैसे को आगे इन्वेस्ट कर सकता है, ठीक है ना। कंपनी से पैसा शेयर होल्डर के पास आया डिविडेंड के नाम पे बट के, वही पैसा शेयर होल्डर अगर आगे और कहीं इन्वेस्ट करे तो शेयर होल्डर कहता है मैं इस पे रिटर्न कमा सकता हूं एग्जाम्पल के लिए टेन परसेंट। फिर शेयर होल्डर कहता है अगर मैं इस पैसे पर दस परसेंट की रिटर्न कमाऊंगा ना तो ये रिटर्न कमाने के लिए मेरे को आगे ब्रोकरेज भी देनी पड़ती है, मान लो टू परसेंट। फिर शेयर होल्डर कहता है मेरी जो ये वाली रिटर्न है ना ये टैक्सेबल भी है, और एग्जाम्पल के लिए इस रिटर्न पे थर्टी परसेंट का टैक्स लगता है। एक तरह से यह बात शेयर होल्डर सुना रहा है टॉन्टिंग वे में। क्यों? शेयर होल्डर कहता है देखो जी ऐसा है, अगर मैं ये एक लाख रुपए की अर्निंग्स अपने आप को बांट लूंगा तो ये रिटर्न मैं कमा लूंगा इस पैसे को आगे और री इन्वेस्ट करके। अगर मैं ये पैसा कंपनी के पास रिटेन छोड़ता हूं तो इतना ही रिटर्न जो मैं खुद से कमा सकता हूं कंपनी मेरे को कमा के दे दे। कहने का मतलब है अपॉर्चुनिटी Cost of Capital का कॉन्सेप्ट आ रहा है। अपॉर्चुनिटी Cost of Capital का कॉन्सेप्ट यहां पे क्यों आ रहा है? क्योंकि अगर कंपनी के पास यह पैसा रिटेन करना है तो जो रिटर्न खुद से पैसे को री इन्वेस्ट करके कमा सकते हो वो खोना पड़ेगा। कितना? एक लाख रुपए के ऊपर पहली बार टेन परसेंट का तो आप रिटर्न कमा सकते हो। ये रिटर्न कमाने के लिए आपको टू परसेंट की ब्रोकरेज स्पेंड आउट करनी पड़ेगी, that is net आपके हाथ में रिटर्न नाइंटी एट परसेंट बचेगी, और इस नेट रिटर्न पे भी आपको थर्टी परसेंट का टैक्स भी देना पड़ेगा, मतलब सत्तर परसेंट बचेगी। डिवाइडेड बाय ये न्यूमरेटर में जो किया ये नेट रिटर्न आपके पास बचेगी एक लाख रुपए लगा के इंटू हंड्रेड। यहां से जो भी परसेंटेज आपके पास बनेगी ये आपकी के आर बन जाएगी, क्योंकि यहां पे पूरी बात पैसा रिटेन करने के बदले इक्विटी वालों को कितना रिटर्न खोना पड़ रहा है, जो खोना पड़ रहा है उतनी उनकी कंपनी से एक्सपेक्टेशन होगी कि हमारी रिटेन अर्निंग्स पे इतना पैसा कमा के दिखाना फिर, ठीक है ना। अगर इस तरीके का डेटा दिया हुआ है तो तो सर इस तरीके से सेपरेटली के आर निकालनी है, नहीं तो K E is equal to K R हो जाएगी। इसके अलावा एक तीसरा केस और बनता है के आर में, वो भी एक क्वेश्चन स्पेसिफिक है। अच्छा डाउट आया सर एग्जाम पोस्टपोन हो, अरे नालायक सर फ्लोटेशन पोस्ट की, अच्छा ठीक है, पहले तो यश नालायक बेटा एग्जाम पोस्टपोन नहीं होने वाले, मतलब ही नहीं पोस्टपोन होने वाले, ठीक है, क्योंकि अब तो सब चीजें अनलॉक हो रही हैं, हर चीज अब तो सिनेमा हॉल्स तक का आ गया यार, लास्ट कल के ही उसमें गाइड रिसेंट गाइडलाइंस में। अब सरकार के हिसाब से कोरोना खत्म हो चुका है, वो बात अलग है नहीं हुआ है, लेकिन हो चुका है खत्म, मतलब छोड़ो ये बात। तो कहने का मतलब ये है कि एग्जाम पोस्टपोन नहीं होंगे, स्कूल्स वगैरह भी ओपन होने के लिए स्टेट्स को गाइडलाइंस दे दी गई हैं, वो खुद से डिसाइड कर सकते हैं। तो स्कूल्स ओपन हो रहे हैं तो एग्जाम्स तो आपके कंडक्ट होंगे ही होंगे। और स्पेसिफिकली जो हमारा आईसीआई भी वेट कर रहा था, वो वेट कर रहा था नीट वगैरह के जो एग्जाम्स हुए थे, जेडब्ल्यू वगैरह के, कि अगर वो एग्जाम्स नहीं हो पाते हैं तो शायद चांसेस थे कि फिर नवंबर में हमारे एग्जाम्स कैसे होंगे, लेकिन अब होंगे, सबके एग्जाम्स होंगे अब, ठीक है ना, कुछ पोस्टपोन नहीं होने वाला। अच्छा, उसके बाद रिया ने डाउट पूछा, सर फ्लोटेशन कॉस्ट की परसेंटेज किस वैल्यू पर होगी? रिया, कोई भी केस हो, केडी केपी के किसी का भी केस हो, फ्लोटेशन कॉस्ट की जो परसेंटेज है वो हमेशा फेस वैल्यू पर लगेगी, चाहे कोई भी केस हो, प्रेफरेंस का, डेट का, इक्विटी का। शिवांश का डाउट आया जब जेडब्ल्यू और नीट, वही बिल्कुल सही शिवांश, वही मैंने बोला, बिल्कुल सही। अच्छा सुनेंगे अब तीसरा केस मैं यहां पे केआर में डिस्कस कर रहा था, हाँ, तो वहां पे लिख रखा था शेयर्स आर, आप समझ जाएंगे मैं कौन से क्वेश्चन के रेफरेंस से बात कर रहा हूं। शेयर्स आर कोटेड एट, एग्जांपल के लिए रुपी 150, अब मेरे को एग्जैक्ट फिगर्स क्वेश्चन वाली याद नहीं है, and new issue is priced at, example के लिए 140, ठीक है ना। Shares are quoted at 150 and new issue is priced at 140। इसका मतलब यह है कंपनी ने जो पहले ऑलरेडी शेयर्स कभी इशू कर रखे हैं वो शेयर्स तो आज मार्केट में ट्रेड हो रहे हैं, कंपनी को पैसा नहीं मिलेगा। मान लो कंपनी ने दो चार साल पहले, चार साल पहले शेयर्स इशू करे, वो शेयर मैंने खरीद लिए, आज मैं स्टॉक मार्केट में उन शेयर्स पे ट्रेडिंग कर रहा हूं और मार्केट में वो शेयर्स डेढ़ सौ रुपए के हिसाब से बेच रहा हूं। ये तो हो गया ऑलरेडी इशूड शेयर्स का मार्केट प्राइस है, ये भी एमपीएस है, ये भी एमपीएस जीरो। लेकिन आज कंपनी ऑल टुगेदर नए शेयर्स इशू करना चाह रही है और जो कंपनी ऑल टुगेदर नए शेयर्स इशू कर रही है वो 140 में इशू कर रही है, है ये भी आज का प्राइस, ये भी एमपीएस है। कहने का मतलब अगर किसी को इस बात में कंफ्यूजन हो ये क्या हो गया, मान लो कंपनी ने जो पेड अप शेयर कैपिटल है, मान लो कंपनी ने ऑलरेडी शेयर कैपिटल में दस हजार शेयर्स इशू कर रखे हैं, ये जो दस हजार शेयर्स ऑलरेडी कभी इशू कर रखे हैं, ये शेयर्स मार्केट में डेढ़ सौ रुपए के हिसाब से ट्रेड हो रहे हैं। ये शेयर्स जब डेढ़ सौ रुपए के हिसाब से ट्रेड होंगे, कंपनी के पास इसका पैसा नहीं आएगा, ठीक है ना। कंपनी के पास इसका पैसा, इन शेयर्स का पैसा आ चुका जब कंपनी ने पहली बार ये शेयर्स इशू करे होंगे। आज अगर ये शेयर्स मार्केट में डेढ़ सौ रुपए के ट्रेड हो रहे हैं तो ट्रेडर्स के पास इसका पैसा आएगा। मान लो आज ये डेढ़ सौ रुपए का शेयर मेरे पास है और मैं इसको बेच दूं बी को, तो बी पैसा मेरे को देगा, कंपनी के पास थोड़ा ना पैसा जाएगा। कंपनी के पास इसका पैसा जा चुका जब कंपनी ने शेयर्स इशू करे थे। लेकिन कंपनी की जो ऑथराइज्ड कैपिटल थी, मान लो वो थी पंद्रह हजार, तो इसीलिए कंपनी ने आज दो हजार नए शेयर्स इशू कर दिए। ये जो नए शेयर्स आज इशू करे हैं ना, ये कंपनी ने एक सौ चालीस रुपए में इशू करे हैं। इन शेयर्स का पैसा आज आएगा कंपनी के पास। ये वाली बात आपको समझ आ गई होगी। अब ये डिफरेंस है, पहली बात इन दोनों रेट्स में है, दोनों ही एमपीएस। अब जब आप निकालेंगे केई, केई निकालने के लिए चाहे आप डीपीएस का फॉर्मूला लगाएं, dividend price model, growth model, earning price, earning growth, whatever. मान लो आप dividend price plus growth model लगा रहे हैं, DPS one divided by MPS zero, question के डेटा के अकॉर्डिंग मान लो ये वाला फॉर्मूला लग रहा है, तो इसका लॉजिक, आज आपकी कंपनी में कितने पैसे लगाऊं कि एक साल बाद आप मेरे को इतना डिविडेंड बांटोगे। मतलब आज अगर इस कंपनी के शेयर में पैसा लगाना है तो 140 रुपए में ये शेयर इशू होगा जितने में कंपनी आज नया शेयर रिलीज कर रही है, और उसके बदले एक साल बाद कितना डिविडेंड मिलेगा। केई निकालने के लिए तो 140 ये वाला प्राइस लगेगा। अब वैसे तो कॉन्सेप्ट बनाया था K is equal to K R, तो कहने का मतलब है जो यहां से आंसर आया होगा, मान लो यहां से फॉर्मूला लगा के आपके पास 12% का केई निकल जाता है। अगर इस तरीके की बात ना लिख रखी होती, दो शेयर्स के प्राइसेस ना दे रखे होते, तो तो यही 12% के आर बन जाता। लेकिन अब ना इस लॉजिक से K is equal to K R के लॉजिक से हम फॉर्मूला तो यही लगाएंगे के आर निकालने के लिए भी, DPS one divided by MPS zero plus growth. लेकिन यहां पे जो एमपीएस जीरो कंसीडर करेंगे वो 150 वाला कंसीडर करेंगे। अब इसका लॉजिक सुन लो सर, रिटेन्ड अर्निंग्स जब आप निकाल रहे हो, मैं आपसे पूछता हूं रिटेन्ड अर्निंग्स जो आज कंपनी नए शेयर्स इशू कर रही होगी, क्या उन पे रिटेन्ड अर्निंग्स कमाई होंगी, या जो पहले कभी शेयर्स इशू कर रखे होंगे उन पे रिटेन्ड अर्निंग्स कमाई होंगी? आज जो कंपनी शेयर्स इशू कर रही है उस पे तो पैसा आज आएगा, एक साल बाद कुछ कमाऊंगा उस पैसे पर और फिर कुछ रिटेंशन होगी। तो आज जो कंपनी की बैलेंस शीट में रिटेन्ड अर्निंग्स एग्जिस्ट कर रही हैं, वो रिटेन्ड अर्निंग्स तो पहले के इशूड शेयर्स पे कर रही होंगी, ठीक है ना, कि पहले कभी शेयर्स इशू करे होंगे, पैसा आया होगा, कुछ कमाया होगा, कुछ रिटेन करा होगा। तो इसलिए जब रिटेन्ड अर्निंग्स की बात होगी तो एग्जिस्टिंग शेयर्स का मार्केट प्राइस लिया जाएगा, और केई की जब बात आएगी तो नए शेयर्स का मार्केट प्राइस लिया जाएगा। एंड दिस इज इट. बिल्कुल सही तुषार, बिल्कुल सही ललित, समझ आ गया भाई। अब ना यहां पे एक बात करनी रह गई है, वो मैं नेक्स्ट सेशन में ही करूंगा, ग्रोथ की बात, क्योंकि जब ग्रोथ वाले फॉर्मुलेस कर लिए तो ग्रोथ की कंप्यूटेशन की भी बात यहां पे होती है कि ग्रोथ निकालना कैसे है, वो फिर मैं नेक्स्ट सेशन में करता हूं। और weighted average cost of capital, कहने का मतलब है नेक्स्ट सेशन में ये वाला चैप्टर फिर हम कंप्लीट कर देंगे अलॉन्ग विद क्वेश्चंस, और मैं क्वेश्चंस भी आपको नेक्स्ट सेशन में मार्क करवा दूंगा। तो आज का सेशन अभी यहीं पे खत्म करते हैं। Leverage आपका पूरा हो चुका है, छोटा सा वैसे चैप्टर था, क्वेश्चंस मैंने आपको उसके मार्क करवा दिए। कल ही है सेवन ओ क्लॉक, कुछ भी अगर स्पेसिफिकली चेंज हुआ टाइमिंग्स में या कल सेशन नहीं लेने का हुआ तो मैं स्पेसिफिकली आपको इन्फॉर्म करूंगा, नहीं तो सेशन होगा ही होगा सात बजे, और आधा घंटा पहले करीब मैं आपको लिंक भेज दूंगा सेशन का कल के लिए भी। और कल तक का प्लीज टारगेट ये है, जो लिवरेजेस के क्वेश्चंस मैंने आपको आपकी बुक वाले मार्क करवाए प्लीज वो कल से पहले पहले निपटा लीजिएगा, ठीक है ना। और इसी तरीके से साथ साथ मेरे रिवीजन करते रहिए, पूरा FM हम इस तरीके से निपटा देंगे, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, और अपने बाकी सब्जेक्ट्स भी रिवाइज करते रहिए, ठीक है। चलो बाय बाय।